ब्रत लो की आज से मैं गलत रास्ते पर नहीं जाऊंगा आज से मैं असत्य नहीं बोलूँगा जब बोलूँगा तो सत्य बोलूँगा किसी को धोखा नहीं देने का ब्रत लो किसी का अपमान ना करने का ब्रत लो मावाप की सेवा करने का ब्रत लो बुढ़ा पा गया, तो बस दस माला, बारा माला, हच सौ माला एक संत जी अयोध्या में हमें मिले वो हमारे संग के संत हैं हम साच में रहते थे, जब संत वो बने थे तो वो सीनियर थे, हम उनके चरणों में थे हमारी उम्र के थे, उनके भी उमर 30-32 वर्ष की होगी प्रेजेंट में वो साधू हो गए, ग्रहस्ती नहीं बसाई और रोज वो सवेरे 3 बजे उठके विस्तर से नहाने चले जाते, सर्यू जी और नहां के 4 बजे तक बापिस आ जाते, वहां से 2,5 किलो मीटर था, तो पैदल जाना, पैदल आना तो वो हमारी साथ रहा करते थे, साथ में ही, वो दो कदम दूर उनका बिस्तर था, दो कदम पीछे हमारा बिस्तर था साथ में सोते थे, वो वहाँ सोते, हम यहाँ सोते वो तीन बजी उड़की चले जाते, चार बजे आते जब हमारी नीद खुलती, चार साड़े, चार पांच बजे तो वो भजन करते, आप उपर ठंडी चलती न, तो कंबल ढग लेते तो उन्हों को देख देखे फिर हमें लगा कि यार जब ये हमारी उम्र के हैं इतना भजन कर रहे हैं उस समय हमारा बिद्यार्थी जीवन था भागवत नहीं करने का सवभागतम मिला था बहुत कम करते थे कभी कभी तब बिद्यार्थी थे पढ़ते थे तो हमें भी लगा कि ये भजन कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं करें फिर हमने भी ब्रत लिया आप लोग एकादसी द्वादसी पूरडीमा बाला करते होंगे हम साइध ये बाला नहीं कर पाते हमारी एकादसी तो ऐसी रहती है कि हमारे जो भग्भाईया लोग है वो हमें जो खाने को दे देते हैं हम वो खा लेते हैं आज वो बताएंगे कि आज एकादसी है तो आज ये नहीं खाना ठीक है ये नहीं खाएंगे तो हमने एक ब्रत लिया था योध्या में वो ब्रत क्या लिया था हमने उनको देखके ब्रत लिया कि जब ये तीन बजी उटके चले जाते हैं और चार बजे नहा के आते हैं और माला जबते हैं भगवान का नाम तो अम मैं भी सर्योजी रोज नहाँगा बड़ी ठंडी थी और विद्यार्थी जीवन था मैंने ब्रत लिया कि अब रोज जितने दन आयोध्या में रहूँगा एक भी दिन नागा नहीं होगा रोज सर्योशनान करने का मैंने ब्रत ले लिया और भक्तो मैंने ब्रत लिया नहीं ठागुर जी की कृपास उस ब्रत को निभाया जब तक आयोध्या में था एक भी दिन नागा नहीं हुआ, रोज सरी उश्नान करने का अवसर मिलता था रोज पैदल जाते थे, संत जी वो चार बजे जब आते थे तब हमारी नींद खुल दी हम चार बजे उड़ जाते हैं, चलो तुमसे घंटा बाद ही पहुचेंगे भगवान के द्वार तो चार बजे उड़ते थे, हम फिर जाते थे, साड़े चार बजे तक पहुच जाते सरी उजी दोड के जाते यहां से दोड लगाते, तो सीधे धाई किलिमीटर दूर जाके सरी उजी में रुकते और वहां रुकते तो दोडने में सरी गरम होता तो थोड़ा सा दो मिनट बैट जाते किसी ने कहा के बैट जाया करो, डारेक्ट पानी में गुच जाया करो, नहीं बीमार पड़ जाओगे तो हम दो मिनट रुक जाते, सरी नॉर्मल हो जाए फिर जाके वड़िया डुब की लगाते, सरी उजी में साड़े चार बजे और फिर वहां से पैदल दोड़ते हुए आते, और फिर बाद में आ करके थोड़ा सा उनकी देखा देखी, हम भी माला जबते, हम भी भगवान को भजन करते बस पहले तो देखा देखी थी, बाद में फिर वो आदत हो गई, फिर में से आनन्द आने लगा फिर आपके बीच में बैठा दी अथा पुर्जी में, अच्छे लोगों को देखोगे तो अच्छा रंग चड़ेगा, मेरा कहने कर दिये और जब अच्छी लोगों को देखो और अच्छा रंग चड़ है तो उसी रंग का बड़त धारन करलो कि अब तुमें रोज ये बड़त से नियम से करना, रोज सर्यू जी इसनन करना है रोज बिहारी जी का दर्शन करना है, रोज तुमें एक कम से कम एक माला जपनी है रोज दो आसू बहाने हैं भगवान की याद में यही संकल पे ले लो इससे बड़ा ब्रत और क्या हो सकता है। तो ब्रत होना चाहिए। ब्रत कार्थ है प्रतिग्यां। रोटी, लटू, खाने से ब्रत नहीं तूटता। आपके भीतर की जो बुराईयां हैं उनसे ब्रत चूट जाता है। जैसे शुक्रवार का ब्रत हमारी माताइं रखती है। शुक्रवार के ब्रत में माताओं को किसी ने बता दिया है कि खटाई नहीं खाते। अच्छा माताओं को किसे ने अधूरी बात बता दी किसी ने ये तो बता दिया खटाई नहीं खाते पर बेचारे किसी ने ये नहीं बताया कि खटाई चीज क्या है और हमारी माताओं ने टमाटर को, इमिली को, आम को, छाच को खटाई समझ लिया, बिचारी नहीं खाती डरके मारे कहीं संतोसी माता नाराज ना हो जाए अच्छा आपको किसने बता दिया कि खटाई नहीं खाते और जिसने बताया तो उसने ये नहीं बताया कि खटाई चीज क्या है अरे राम चरे तमानस पढ़ते तो तुलसी बाबा ने बताया कि खटाई क्या तुलसी दाज जी ने बताया, मैं कोई भी बात अपने मूँ से नहीं करूँगा जो बाते हमारी रिसी मुनियों ने कही है वस वही बात आप तक पहुँचाता हूँ खटाई क्या है? नीबू खटाई नहीं है मेरी मा तमाटर खटाई नहीं है? छाँच खटाई नहीं है? अरे ये तमाटर छाँच नीबू इमली की खटाई तो केवल दूद को फाड़ती है इससे ज़्यादा क्या ताकत है नमें बताओ नीवू की खटाई क्या फाड़ सकता है केवल दूद इसकी से बहुर क्या फाड़ेगा बताओ क्या ताकत है इसमें दूद नीवू की खटाई सिर्फ दूद फाड़ सकती है परन्तु कपट ऐसी खटाई है जो भाई भाई के रिष्टे को फाड़ देती है, पिता पुत्र के रिष्टे को फाड़ देती है, पती पतनी के रिष्टे को फाड़ देती है और अनाधी काल से फाड़ती चली आ रही है, वो कपड तुम से छूटा नहीं, नीबू छोड़ के बैठ गई ये बात हम नहीं गोश्वामी जी लिख रहे हैं जलूपय सरिस बिकाई देखा हो प्रेत किरेत भले बिलग हो ही रस जाई कपट खटाई परत पुनी कपट की खटाई का त्याग करना कपट छोड़ना है जो हमारे भीतर है हा या न भगवान राम भी कहते हैं नेर्यमल मन जन सो मोहि पावा आगे लिखते हैं गोश्वामी जी मोहि कपट छल छेत्र ना भावा भगवान को कपट ही अच्छा नहीं है भगवान को कपट पसंद नहीं है और वही लोगों से छूटता नहीं है कपट छूट जाए तो फिर बात ही क्या तो फिर ब्रत कैसे रहें बुराईयों का त्याग करके अच्छाईयों को धारन करने का नाम ब्रत है अच्छे संकल्प अच्छी प्रतिग्यां लेने का नाम ब्रत है और जैसे आज एका दसी है माना की आज एका दसी है जब एका दसी आए तो क्या करना चाहिए ब्रत कैसे करना चाहिए वो मैं आपको बताऊ गुरुवार आए और भगवान विश्णू का ब्रत करना हो तो ब्रत कैसे करना चाहिए मंगलवार आय और हनुमान जी का ब्रत करना हो तो कैसे करना चाहिए सौमबार आय और शंकर जी का ब्रत करना हो तो कैसे करना चाहिए वो ब्रत की पद्धती भी मैं आपको बताऊं ब्रत जैसे आज आपका ब्रत है आज एका दसी माना की तो आप सुबह जल्दी उठ जाओ और बड़े प्रेम से जल्दी से सनान करके लोटा भर जल ठाकुर्जी को चढ़ाओ सुर्य भगवन को और आज एका दसी है तो आज ठाकुर्जी का बड़िया अवसेक करू दूद से नहवाओ दही से नहवाओ खोब ठाकुर्जी का ओम नमो नारायनायनमा ओम नारायनायनमा लक्षमी नारायनायनमा लक्षमी नारायना भ्याम नमा खूब शनान कराओ ठाकुर जी को दूद दही से और मेवा मिष्ठान खिलाओ पिलाओ ठाकुर जी को और दिन भर आज मंदर में बैट के चार लोगों को और बिला लो रिस्तेदारों को पड़ोसियों आज एक दसी चार लोगों को बुलाओ और बस कीर्टन करो श्रीमन नारायन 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 खुब कीर्टन करो भगवान का नाम भूब जबो और जाप करने में कीर्टन करने में पूजा करने में इतने खो जाओ इतने डूब जाओ कि सुवह से शाम कब हो गई पता ना चले अरे भोजन की याद ही ना आए सुवह से शाम तक आपको भगवान के सिवा कुछ याद ना आए इसका नाम ब्रत है रोटी छोड़नी नी पड़ती भजन में इतने मस्त हो जाओ कि यह सब अपने आप छूट को हमने देखा दिन में सुते रहते हैं ब्रत के दिन क्यों सुते रहते जागेंगे तो रोटी कि याद आएगे बाकी दिन जितना नहीं खाते लोग ब्रत के दिन उतना खा जाते हैं ब्रत के नाम पर बड़ा खा लेते हैं लोग, वो महगा महगा खाते हैं इसलिए पहले हर चीज का अर्थ समझना चाहिए इसका अर्थ क्या है भगवान का चिंतन भगवान के भजन में इतने दूब जाओ कि कुछ याद ही ना रहे अरे लड़की का विवाह जब होता है ना तो बाप के पाउं में काटा भी लग जाए तो उस काटे की चुभन उसे पता तब चलती है जब बेटी विदा हो जाती है हा या ना बाप नंगे पाउं काम करता है ये समान लाना वो करना यहां जाना वो करना बाप के पाउं में दर्द कब होता है जब बेटी घर से जब तक विदा नहीं होती तो पाउं में दर्द नहीं होता क्यों दर्द नहीं होता क्योंकि पिता अपने काम में बेटी के विवाह में इतना मगन था इतना डूबा था कि उसे अपने पाउं का दर्द भी नजर नहीं आया वो तो जब कुर्सी में बैठा आराम से बेटी विदा हो गई अब काम नहीं है तो फिर दर्द शुरू हुआ उसी प्रकार भगवान के भजन में इतने मस्त हो जाओ इतने मस्त हो जाओ कि आज भूख प्यास बिलकुल ना लगे भगवान के भजन में डूबे रहो इसका नाम ब्रत है ना तो रोटी की याद आवे ना पानी की बस भगवान के चिंतन में डूब जाओ भगवान के भजन में सुबह से शाम तक ऐसे द्रवजी महराज ने ब्रत लिया कि भगवान को प्राप्त किये बिना मैं लोटूंगा नहीं आप भी ये संकल्प ले सकते हैं कि हमें भगवान का दर्शन करना है और आप भी भगवान की प्राप्ती के लिए आपको कुछ नहीं करना ना भगवान की प्राप्ती के लिए ना पत्नी को छोड़ना ना परिवार को छोड़ना केवल भगवान से प्रेम बढ़ाना है अब प्रेम कैसे बढ़ाना है वो आप लोगों को आता है प्रेम करना तो सीखा ही होगा बच्पन में हाँ, मा से प्रेम किया, फिर भाई से प्रेम किया फिर पतनी से प्रेम किया, फिर बच्चों से प्रेम किया फिर मकान, दुकान से प्रेम किया इन सबसे प्रेम कर सकते हो तो बिहारी जी से प्रेम नहीं कर सकते हो आप लोगों को प्रेम करना आता है कि नहीं आप लोग अच्छा वाला प्रेम करते हैं मा बेटे से कितना बढ़िया प्रेम करती है मा और बेटे का प्रेम कितना बढ़िया है एक पल के लिए बच्चा नजर ना आए तो मा ब्याकुल हो जाती है देखो कितना बढ़िया प्रेम है एक पल के लिए बेटा नजर ना आए तो मा क्या होती है ब्याकुल होती है बच्चे को छोट लग जाए तो मा रौने लग जाती है बाह कितना सुन्दर प्रेम है पर यही प्रेम थोड़ा सा अरे इसका हाफ आधावी भगवान से होता तो भी नहीं आप पार हो जाती पर क्या करें पूरी जिंदगी जीली पर इसका आधावी प्रेम भगवान से ही तो ना हो सका जितना बेटों से हो गया है आपको जितना बेटी से प्रेम है आपको जितना दुनिया से प्रेम है आपको जितना जगत से प्रेम है आपको उतना जगनात से हो जाए तो काम ही बन जाए फिर तो मोक्ष में कोई बाधा ही नहीं है भगवत प्रक्ति में कोई बाधा ही नहीं है पर क्या करें होता ही नहीं ये सारे सास्त्र पुराण क्या कहते हैं हम पूरी जिंदगी हम जब तक जीएंगे तब तक यही कहेंगे आपसे कि भगवान से प्रेम कर लो भगवान से प्रेम कर लो भगवान से प्रेम कर लो सारे वेदो चार वेदों का सार क्या है सारे वेदों का सार है भगवत प्रेम अठारह पुराणों का सार क्या है अरे भाई एक बाप ने बेटी का विवाह किया बेटी के विवाह मैं पचास लग की तो गाड़ी थी और सारे बारातियों को एक-एक मॉटर साइकल दी और करोडों रुपईया बैंक में बेटी को दामाद को दे दिया बड़ा पैसे वाला पिता घूब दिया जाओ ले जाओ सब 10-20 प्लॉट दस-20 प्रॉपरिटियां दे दिया ले जाओ बड़े-बड़े अच्छे अच्छी लोकेशन जाओ एक पिता ने अपनी बेटी के विवाह में अरवों खर्च कर दिया परंतु उस बेटी का उसके होने वाले पती से प्रेम हुआ ही नहीं वो दोनों पती-पतनी प्रेम करते ही नहीं तो अब मेरा प्रशन आप से है कि वो दौनों पती पतनी एक दूसरे से प्रेम नहीं करते तो विवाह का इतना सारा खर्चा सार्थक हुआ कि ब्यर्थ गया हाँ की ना ब्यर्थ गया कि सार्थक हुआ अरे भाई पिता ने इतना खर्चा इसलिए किया था कि बेटी हमारी खुशी से अपनी ससुराल में रहे पती के संक पर पती तो प्रेम करता ही नहीं और ये छोरी भी प्रेम नहीं करती तो लो पिता का इतना सारा दान दक्षना सब बेकार चला गया उसी प्रकार तो मैंने ब्रत किये उपवास किये यग्ड किये जब किये और नाना तीरत किये वरत किये सब किये पर भगवान के चरणों में प्रेम नहीं हुआ तो सब बेकार है यदि प्रैम हो गया तो सब सार्थक है ये सारे ब्रत उपवास नियम धियम सब केवल भगवत प्रैम के लिए ही तो है आप कथा सुन रहे हैं किसलिए इसलिए कि कथा सुनने से भगवान के चरणों में प्रैम जाग जाए और प्रैम जाग गया तो सब को सुनना सफल हो गया मेरा सुनाना भी सफल हो गया और प्रैम नहीं जागा तो अठारा पुराण भी किस काम के फिर यदि प्रैम नहीं जागा तो ये 18 पुराण भी केवल इसलिए हैं कि तुमारे भीतर भगवत प्रेम जगा सकें ये भागवत ये चारों वेद केवल तुमारे भीतर के प्रेम जगाने के लिए ही तो हैं प्रेम जाग गया तो फिर भगवत प्राप्ति को प्राप्त हो गए जिसके लिए हम जिसके लिए आखें तरस रही हैं, भाट रही हैं और प्रेम नहीं हुआ, रामचरत मानस में भी रामजी स्वयम कह रहे हैं अच्छा बिहारी जी की पूझा हम लोग कर रहे हैं आप भी कर रहे हैं हम लोग अपने देखा होगा मंदिर में लोग जाते हैं पुस्पों की माला हलट दूर पेड़े तमाम अच्छी बात ले जाना चाहिए पर बिहारी जी से भी कभी पूझ लो कि तुमें पसंद क्या है भाई आपको हमने छप्पन भोख खबाया आओ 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 आप हमारे रबडी खाओ रस गुले खाओ ये खाओ वो खाओ अरे भाई एक वार हमारा फर्ज है कि हम आपसे ये भी पूझ लें कि भी या तुमें क्या पसंद है कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने जो जो परोसा होसमें कोई भी आपको पसंद ना हो इसलिए मा जब बच्चे का जनम देना आता है तो मा बच्चे के लिए वही बनाती है जो बच्चे को बच्चे को गाजर का हलुआ पसंद है तो आज माने गाजर का हलुआ बनाया है बच्चे को सूजी का हलुआ पसंद है तो माने सूजी का हलुआ बनाया है बच्चे को पराठे पसंद है तो माने पराठा बनाया क्यों अरे बच्चे की पसंद यही है जरा बिहारी जी की पसंद पूछो कि तुमारी पसंद क्या है लड़ू पसंद है क्या पेड़े पसंद है क्या माला पसंद है क्या भगवान कहेंगे ना हमें ये कुछ भी पसंद तो क्या पसंद है लिख रहे हैं गोश्वामी जी राम ही केवल प्रेम पियारा जान ले ये जो जान निहार भगवान को केवल प्रेम पसंद है और प्रेम से भगवान को एक बत्ता दे दोगे तो वो भी स्वीकार है प्रेम से एक सड़ा सा फल दे दोगे तो वो भी अरे विदुरानी ने प्रेम से छिलके दिये तो खाए की नहीं प्रैम से सुदामा ने कच्चे चावल दिये तो खाए कच्चा चावल कौन खाता भीया आप हमारे घर आवें और हम आपको कच्चा चावल परोस हैं तो आप तो रूट जाएंगे वा हमें कच्चा परोस दिया हमें ढोर समझा है क्या हमें जानवर समझा है क्या पर सुदामा के कच्चे चांवल कनेया कहाँ भागे जा रहे थे सुदामा जी पका के खा लेते हिच्डी बना लेते, दूद डालके, सक्र डालके खीर बना लेते और आगे खीर भी तो खाई जा सकती थी पर भगवान ने कच्चे ही चांवल क्यों खाए क्योंकि भक्त का प्रेम उन चामलों में था तो भक्त जैसे दिया भगवान ने वैसे ग्रहन कर लिया विदुरानी ने जैसे छिलके दिये भगवान ने वैसे खा लिये मतलब भगवान वस्तू के भूखे नहीं थे वस्तू के पीछे जो भक्त का प्रैम था वो प्रैम भगवाने स्विकार करें भगवान बिहारी जी लड़ू खाएंगे पर लड़ू खाएंगे तब जब खिलाने बाले के भीतर लड़ू से जादा प्रैम हो लड़ू में जितनी मिठास है उस से जादा प्रेम आपके भीतर होगा तो वो लड़ू भगवान खाएंगे और प्रेम नहीं है तो फिर लड़ू तुम चढ़ा दो अपनी संतुष्टी कर लो और प्रेम है तो बासी रोटी भी खाएंगे छिलका भी खाएंगे पत्रम पुष्पम फलम तोयम योमे भक्त्या प्रयच्छती भगवान कहते हैं कोई भक्त ये पत्ता उठा कर दे दे कह दे कि प्रभू मेरे पास तो बस इतना है तो भगवान इस इस रुलम कर लेंगे चल तेरे स्रद्धा तो है तेरी भॉक्तित तो है तो खाएंगे कोई एक फल देदो आप जूठा ही देदो चलो तुम एक कौर खा लो अशके बाद तुम्ही यादाए कि भगवान को ने खिलाया तो भगवान ओबी खालेंगे पर वो प्रेम तो हो, वो प्रेम कहां से लाओगे वो आप लोग जानो मनुजी महराज के दूसरे पुत्र का नाम था प्रियब्रत प्रियब्रत का विवाह विश्व कर्मा की पुत्री वरहिस्मती से हुआ जिनके पुत्र हुए हैं आगनीत्र, इनके फिर नाभी हुए, फिर अंग हुए, फिर रिशवदेवजी हुए रिशवदेवजी के सो बेटे हुए, सबसे बड़े पुत्र का नाम था भरत एक दिन इर सब देवजी महराज अपने सारे पुत्रों को उपदेश कर रहे थे नायम देहो देह भाजाम रलो के कष्टान कामान नरहते विड़ भुजाए तपो दिब्यम पुत्र काये निसत्वम सुध्य दस्मात प्रम्ह सौख्यम त्वनन आप भी अपने बच्चों को जरा बिठा कर उपदेश दिया करो आज श्रीर सब देवजी अपने बच्चों को बिठाते हैं उपदेश देते हैं क्या उपदेश देते हैं बेटा नायम देहो देह भाजाम रलो के अर्थात ये सरीर संसार के भोगों के लिए नहीं मिला तपो दिव्यम सरीर भगवद भक्ती में तपाने के लिए मिला जरा तपाओ तपश्या करो तपाने का रथ बिद्यार्थी जब तपता है मेहनत करता है तब उसके परसेंट अच्छे बनते हैं और तपश्याना करे अर्थात तपेना अर्थात पढ़ेना रजल्ट कैसे अच्छा आएगा आप अच्छी पोस्ट पर चले गए हैं तो साहज में तो चले नहीं गएह साहभ कोई महनत तो की होगी आपने अर्थात आपने अपको तपाया होगा जब तपाए तो आप I.S. I.P.S. बन गए बड़ी मुच्छी पोष्ट पर चले गए ऐसी तो साहज में चले नहीं गए होंगे बड़ा तपाया होगा आपने तपस्या की होगी अरे भाई जब बिना तपस्या के तुम्हें नौकरी नहीं मिलती तो बिना तपस्या के भगवान कैसे मिल जाएगा ये तो समझो हाँ तो तपस्या तो ज़रूरी तपाना यही तो तपाना है कोई पैसों के लिए तपा रहा है कोई भगवान के लिए तपा रहा है देखिए I.S. I.P.S. बनना हो उची पोच्ट में जाना होना तो बड़ी तपश्या करनी पड़ती, तपश्या में इस बड़ा अज्यन करना पड़ता है, पढ़ाई करनी पड़ती, दिन रात पढ़ो, तब कहीं जाकर एग erkennen कALते हैं, हां, सहरेज में निकलते, एक वो हैं, जो घर मेंए बैटके तपश्या कर रहे हैं आप तयारी कर रहे हैं और वो साधू संत भी तप रहे हैं फर कितना है कि आप तपस्या करके क्या पहुंचा दिया जाएगा पैसा बहुत मिलेगा इस तपस्या से संसार के सुख मिलेंगे बहुतिक सुख नाम होगा पद होगा पैसा होगा होगा वानन्द से इस तपस्या से संसार की सुख सुविधाय मिल सकती हैं संसार के भोग मिल सकते हैं पर जो जंगल में बैटके रिशी मुनी तपस्या कर रहे हैं वो भोगों के लिए नहीं वो तो भगवान के लिए तपस्या कर रहे हैं अब आपको निरने लेना है कि आपको किस के लिए तप तबस्या तबस्या दौनों में हैं भोगों को पाने के लिए भी तबस्या करने पड़ेगी और भगवान को पाने के लिए भी तबस्या करने पड़ेगी अब जीवन में आप किसको अधिक महत्व देते हैं भोगों को या भगवान को भोगों को महत्व देना है तो संसार पर् गुणा अच्छा है करोणों गुणा इस सुख की तो मैं तुलना करूं गुड की तरह है आदमी को गुड तब तक ही अच्छा लगता है जब तक उसे रवडी ना मिल जाए एक आदमी ने कभी रवडी खाया है नहीं बस गुड खाता वो सबसे कहता भई गुड बहुत अच्छा है गुड वह तुम भी खाया करो और वास्तवक में गुड अच्छा है ठंडी को खाना ची गुड अच्छा है गुड बड़ा स्वादिष्ट है गुड बड़ा खाया कर किसे ने रबड़ी चटा दी और रबड़ी चाटा तो भूल गया भई ये क्या है अरे तू बोला को ही लाना कल वाली अब वो दूसरे देन नहीं लाए अरे वो कल वाली कहाँ अरे तेरे बस तो गुड़ है नए ने गुड़ नहीं वो वाली दिखाओ वो कहाँ है जो कल चटाई थी तुम्हें कहाँ है अब वोसको अब भूल गया कि गुड़ी कुछ होता वो रबड़ी की पीचे भागने लगा बस संसार का सुख गुड़ की तरह है पर भगवान की भक्ती का सुख तो रबड़ी की तरह है एक बार तुम चाट लोगे न भक्ती का सुख एक बार तुम्हारी जीवा पर लग जाए राम नाम का सुख फिर ये संसार का सुख तुम्हें भाएगा ही नहीं अभी भा रहा है मतलब अभी वो सुख मिला नहीं अभी वो आनंद वो प्राप्त नहीं हुआ मिल जाए तो इसे छोड़ना नहीं पड़ता मैं कभी ये नहीं कहता कि तुम ये छोड़ दो वो छोड़ दो भलाना ना मैं कभी ये कहता कि पतनी छोड़ो ना परिवार छोड़ो मैं कभी ये नहीं कहता कि तुम पतनी छोड़ दो पती छोड़ दो घर छोड़ दो मैं ये कहता हूं सब के बीच में रहूं और हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि जब आम का फलक अच्छा होता है तो वो ब्रक्ष को पकड़के रखता है और वही आम जब पक जाता है तो ब्रक्ष से छोड़ाना नहीं पड़ता वो अपने आप घर में रहती रहती पक गई आपकी भक्ती पक गई तुम भक्ती घर से ही स्टार्ट करो और घर में रहते रहते भगवान में मल लगाओ भगवान से प्रेम करो जब भगवान से प्रेम करते करते तुमारी भक्ती पकने लगेगी पक जाएगी तो संसार में फिर तुमे आपको पकाना है, छोड़के तुम जंगल में नहीं जा सकते, बन विभाग बैठा है घुशने नहीं देगा, आज के जवाने में कौन जंगल जाएगा, तो आपको घर में ही रहके करना पड़ेगा सब, और जंगल में जाएंगे तो पिर वहां समस्या ये भी है कि भय है, घर में कम से कम डर तो नहीं है किसी बात का, विस्तर में बड़ी आनंद से सोतो रहे हो, जंगल में जाओगे तो डर के मारे भजन नहीं कर पाओगे, जबकि घर में तो आप भजन कर सकते हैं, तो क्यों ना घर को ही चुना जाए भजन के लिए? भगवत प्राप्ती के लिए सबसे बड़िया घर है, घर से बड़िया कुछ नहीं है, बड़िया भगवान का भजन करो, परिवार भगवान को सौंप दो, बेटा भगवान का, बेटी भगवान की, पत्नी भगवान है प्रभू, सब आपका है, और ये सब आपकी माया है, ह जाते हैं मैं इसका मालिक हूँ ये मेरा है ये मेरा है कुछ भी अपना मत समझो है सब तुमारा पर मैं का ये जो अहंकार है ये डिलीट कर दो मैं इस बच्चे का बाप हूँ मैं इस बच्चे का पिता हूँ ये जो मैं का अहंकार है कि तुम ही इसके बाप हो ये जो अहंकार ह बाप वाला ये डिलीट कर दो और उस बाप की जगह भगवान को बिठा दो प्रभू जी तुम ही इसके पिता हो मैं तो कुछ नहीं हूँ अपने आपको आप हटा दो वहां से फिर देखो मैं इस घर का मालिक हूँ अपने आपको हटा कर उस जगह पर उस इस्थान पर भगवान को बिठा दो प्रभू ये घर आपका है ये फैक्टरी आपकी है ये दुकान आपका है ये बिजनेस आपका है ये ब्यापार आपका है बस आप न्यूटल हो जाओ ना क्यों? गयर में फशे पड़े हो गाड़ी तब तक ही तो भागती ही जब तक गयर में होती है न्यूटल होती है तो खड़ी हो जाती है पार्किंग में खड़ी है न आगे न पीछे खड़ी है तो आप भी जो गयर में फशे पड़े हैं एक नमबर, दो नमबर, ती नमबर, चार नमबर Noodle, पारकिंग मूर में डाल दो अपने आपते Silent सब भी हरी जी का मेरा कुछ नहीं मैं नहीं मेरा नहीं यह थन किसी का है दिया जो भी मेरे पास है वह धन किसी का है दिया जब देने वाला वही है तो मैं क्यूं दिन गैं मारूं कि मैं मैं ये मैंना Silent चुक, noodle श्री भारत जी महराज को पिता का उपदेश चढ़ गया और भारत जी महराज घर से थे उनके रिशब देव जी तो भगवत भजन करती हुए चले गए नौ बच्चे योगिश्वर हो गए भारत जी महराज अपना घर परिवार छोड़ के गंडगी के तटपर चले गए श्री भारत जी महराज गंडगी के तटपर गए और संसार छोड़ के पतिनी पुत्र का मोह छोड़ कर जंगल गए और बस भगवान का ध्यान करने लगे नारायन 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 भगबत भजन करने लगे तब ही भारत जी से गलती हो गई कि भारत जी एक दिन नदी में शनान करने गए तो वहाँ एक मरगी का बच्चा बह रहा था मरगी ने पानी में ही बच्चे को जनम दे दिया तो वो बच्चा पानी में बहता जा रहा था बस मरने वाला था तो भारत जी की निजर पड़ गई तो भारत जी उस मरग के बच्चे को बचा कर अपनी कुटिया पर ले आए देखी कुटिया पर ले आए यहां तक तो बढ़िया था पर अब भरत जी से गलती ये हो गई कि भरत जी उस म्रग के बच्चे सिफ प्रैम करने लग गए मेरा म्रग मेरा म्रग उसी के संग बैठे हैं उसी को खिला रहे हैं अब भजन भजन सब छूट गया म्रग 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 को चराते हैं म्रग को घुमाते हैं म्रग के संग बैठते हैं म्रग से बाते हैं का जंगल में कोई छा नी म्रग से नेह कर लिया अन्त में जब म्रत्यू का समय आया तो भरत जी उस म्रग को देखते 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 मर गए प्राण निकल गए और जब प्राण निकले तो यमराज ने कहा कि आप म्रग को देखते देखते आये हैं इसलिए अब आपको म्रग की योनी में जाना पड़ेगा अन्तेयामती सागती आप लोगों से प्रार्चना है कि आप लोग भी मरने के पहले मन ना लगा लेना किसी में क्योंकि जहां मन लगाओगे वही दुर्गती होनी है आपकी मरते समय मन इस्त्री में लगेगा तो आपको इस्त्री बनना पड़ेगा मरते समय मन पुरुष में लगेगा तो पुरुष बनना पड़ेगा मरते समय मन कुत्ते में लगेगा कुत्ता बनना पड़ेगा मन जहां लगेगा वहाँ जाना पड़ेगा इसलिए मरते समय बिल्कुल, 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 मन को हटा देना, अज़ा बहुत सारे अडवांस जो लैप्टॉप, कम्प्यूटर है न, आजिकल जहां से जैसे आप काम कर रहे हैं कोई भी, काम करते-करते वो बंद हो गया कम्प्यूटर, लैप्टॉप, कोई भी, मॉबैल फॉन में भी ये सिश्टम आ गया है, काम करते करते बंद हो गया बैटरी के कारण बंद हो गया तो उसके बाद जब आप चार्ज में लगाएंगे तो वह वहीं से स्टार्ट होगा हाँ या ना एडवांस टेक्नोलोजी है पहले ऐसा नहीं था पहले सुरू से स्टार्ट होते थे अब क्या हो गया है कि लैट्टॉप में आप काम कर रहे हैं और वो बंद हो जाएगा तो आप चार्जर बैटरी चली गई हो आप ध्यान ना दे पाए बंद हो गया अब क्या हुआ अब हां बस आपका मरते समय मन जहां लगा है तो दूसरा जनम वहीं से स्टार्ट होगा जहां इस जनम में आखरी बार मन लगा था कंप्यूटर वहीं से चालो हुआ जहां से बंद हुआ था बस ईश्वर भी यही है आपका मनी राम मन आखरी समय जहां है गती वही है अंतियामत सागती इसलिए मरते समय मन को सबसे हटा लो लैप्टॉप बंद हो उसके पहले कामधाम पूरा करके सेफ कर लो फाइल और अपने गैलरी में आजाओ बड़ी या बाहर आजाओ हां ताकि वहां से आप फिर किसी भी फंक्शन में जा सकते हैं आप भी मरने के पहले सब बापसी कर लीजिएगा पत्नी से मन हटा लीजिएगा पुत्रों से मन हटा सबसे बिलकुल अपने बापसी आ जाईएगा ताकि आपका मोक्ष हो जाए और यदि मन बेटे में लगा रहा तो लोविया बेटे के उपर मन लगा रहा आप फिर तुम किसी के बेटे बनके आओ फिर तुम जंजट में पड़ो इसलिए बिलकुल साइलेंट मन कहीं न लगे बस मरते समय भगवान में मन लगाओ इसलिए मरते हुए आदमी को गीता सुनवाई जाती है इसलिए सुनवाई जाती है ताकि गीता के सब्द सुने और उसका यहाँ वहाँ मन लगाओ तो हट जाए पर आजकल उल्टा है जब मर जाता है तब गीता सुनवाते है अब केसे सुनवा रहे हुए या मरने के पहले गीता इसलिए सुनवाई जाती है कि यहाँ वहाँ से मन हट जाए भरत जैसे ग्यानी का मन लगा तो भरत जैसे ग्यानी को म्रग बन के आना पड़ा जंगल में लगी आग तो भरत जी म्रग बने के आए थे अब वो म्रग बने थे आग लगी तो उसमें जल गए फिर तीसरा सरीर मिला उन्हें मनुश का भगवान ने कहा कि तुम्हें एक मौका और देंगे मनुश बनाने का अब तुम गलती ना करना नहीं तो गती बिगड़ जाएगी अब भरत जी म्रगवन के गए उसके बाद मनुष्य बनकर आए अब भरत जी बिलकुल चुप रहते हैं किसी ने गाली दी तो कोई उत्तर नहीं किसी ने स्तुती की तो कोई उत्तर नहीं बड़े चुप रहते, गुमसुम गुमसुम रहते, ना पढ़ते हैं, ना लिखते हैं, कुछ भी काम भारत जी नहीं करते, भारत जी को पता है कि पिछले जनम में म्रग के चक्कर में गती बिगड़ गई थी, इस जनम में भी गती ना बिगड़ जाए, इसलिए तब के खाए, तब ख खाई तो खाई अब खाई तो राम दोहाई अब नहीं करेंगे गलती। दूद से जली हुई बिल्ली भी छाच को फूख फूख के हाँ पीती है। तो आप से ये गलती ये अपराध ना हो जाए कि आप भी मन कहीं यहां बहां लगाए। मन भागवान के स्री चरणों में अब भारत जी ने पूर्ण रूप से समर्पिच कर दिया। पिता ने कहा गीता पढ़लो पिता ने कहा ये पढ़लो वो पढ़लो। पर भारत जी ने कुछ नहीं पढ़ा, भारत जी को पज़ा था कि मैं पढ़ लूँगा और कहीं पढ़ाई का ही घमंड आ गया तो भी मैं उलजे जाऊंगा साधी कर लूँगा तो कहीं सुन्दर पत्नी का, सुन्दर बच्चों का हंकार ना आ जाए आज कल माब आपको भी बड़ा हंकार होता है, मेरा बेटा तो ये है, मेरा बेटा तो वो है, बेटे की यह हंकार करें घूम रहे हैं बेटा कोई अच्छी कोश्ट में चला जाए, भेर देखो पिता को ऐसे चलता हंकार पगपग में बैठा और वो ये समझते नहीं है कि भाई यही तुमारे सबसे बड़ा दुस्मन रावर जैसों का हंकार टिकाने तुमारा क्या टिकेगा और याद रखना भगवानों को हंकार बिल्कुल पसंद नहीं है, बिल्कुल रती भर पसंद नहीं है दुरिवोधन के घर भगवान ने भोजन क्यों नहीं किया क्यों कि अहंकार था विदुरानी के घर भोजन क्यों किया क्यों कि अहंकार नहीं था क्यों नहीं समझते लोग इन बातों को और याद रखना अहंकार के बल भगवान को नहीं हमें भी अच्छा नहीं लगता और आप लोगों को भी अहंकार अच्छा नहीं लगता आपका कोई दोस्त आपसे अहंकार में बात करें आपका पडोसी आपसे बड़ा एटिटूट में बात करें तो आपको अच्छा लगता है बोलो आपका भाई ही आपके सामने बड़ा इगो मैं बात करें आपसे आपको अच्छा लगेगा अरे भाई जब आपको हंकार अच्छा नहीं लगता तो भगवान को हंकार कैसे अच्छा लगेगा जो व्यक्ति हंकारी है वो भगवान के मतलब का नहीं आप ये अपराध ना करिएगा भारत जी बिलकुल चुप हैं कोई उत्तर न साधी करते हैं न ग्रहस्ती न हैं ग्यानी पर बोलते कुछ नहीं है क्योंकि उनको पता है कि बोलने में कहीं न उलज जाएं भारत जी वस उनकी भाजाईयां बासी रोटी दे देती हैं तो नमक के साथ खा लेते हैं एक बार भावियों को वो भी महंगी पढ़ने लगी तो भावियों ने अपने अपने पतियों से कहा ये निठला घर में बैठा बैठा खाता है कुछ काम धाम तो करता नहीं भाईयों ने खेत भेज दिया जाओ धान बोधी है चिडियों को उड़ाना पर भरत जी तो भरत जी बाजा वजा वजा कि चिडियों से कहने लगे कि चिडिया खेत भी राम जी का और तुम भी राम जी की हो खाओ राम जी की चिडिया राम जी का खेत खाओ री चिडिया भर भर पी राम बैठे हैं चिडियों से खवा दिया भाईयों ने आके दो लाटिया जमाई निकम्मा किसी काम का नहीं है खेत में भी चिडियों को धान खबा दिया घर से निकाल दिया भरत जी घर से निकाल दिया भरत जी को लगा अब भगवान की कृपा हो गई अब मैं बिल्कुल संसार से बिल्कुल मुक्त हो गया अब भाईयों ने भोजाईयों ने गर से निकाल दिया पिता जी तुम चले गए थे भगवान के घर अब भरत जी बिलकुल जंगल में भगवान के भरोसे विचरन करते हैं वो कहीं भी बैढ़ जाते हैं साप के बाजू में बैढ़ जाते हैं उनको ये विश्वास है कि भगवान जितनी स्वासें दी हैं वो पूरी लेनी है ये साप डसेगा भी तो हम मरेंगे नहीं क्योंकि उनको साप से जादा भगवान पर भरोसा था ये क्या डसेगा हमें क्या रथ है इनका इनका रथ है ये है कि जब भगवान के बनकर घर से निकलना तो बिलकुल निडर होके निकलना याद रखना जीवन में डर वही डरते वही हैं जिनको भगवान पर विश्वास नहीं होता जिनको भगवान पर पूर्ण विश्वास है वो ये जानते हैं कि मारने वाला भगवान है तो बचाने वाला भी क्या मारेगी मृत्यू भारत जी बिलुकुल स्वक्छंद विचरन करते हैं जंगल में कोई भाय नहीं कोई डर नहीं कोई बाधा नहीं एक बार जंगल के भीलों ने भारत जी को पकड़ लिया तो मारी नर्बली चढ़ाएंगे भारत जी ओले ठीक है भारत जी को खाया पिर खिलाया पिलाया बड़ी लड़ू खिलाया पकवान खिलाया भरत जी बोलिवा बड़ी खिला रहे हो खिला रहे भरत जी खूब खाये और भरत जी तो बल्कु साइलेंट जो मिल जा खा लेते हैं खाया और माला पहनाया गले में भरत जी को कोई ने खिलाया तो खा लिया माला पहनाया तो माला पहन लिया, अब उन्होंने का चलो सिर जुकाओ, तो मारी बली चढ़ाएंगे, तो भारत जी ने सिर भी जुका दिया, ये नहीं कि नहीं हमें मत मारो, काहें नहीं मारो, मारेंगे, भारत जी ने बिल्गुल खुसी से सिर जुका दिया, मार दो, अरे भाई, देखो जीवन में न भाय भी इतनी होना चाहिए तुम अपना सिर जुका दो मौत होगी तो नहीं जुकाओगे तो भी मारे जाओगे और मौत नहीं होगी तो जुका दिया है तो भी नहीं मारे जाओगे कई बार एक्सिडेंट होता हम सुनते हैं एक plan crash हो गया گिर गया plan के सारे यात्तरी मारे गए पर कुछ रह गई क्यों रह गई जब सारे मारे गई थे तो ये भी नहीं पड़ जाते क्यों रह गई मारने वाला भी भगवान है और बचाने वाला भी भगवान है मैंने पढ़ा था एक शिप के बारे में समद्र में डूबी थी, सबसे बड़ी थी, कुई नाम था 1914 की बाद थी हाँ, टाइटेनिक नाम था उसका उसमें पंद्रा सो लोग, लगभग पंद्रा सो लोग मारे गए थे पर कुछ उसमें भी बच गए थे हाँ जी, टाइटेनिक जहाज था, पानी में डूबा था लगभग 1914 की बात है यह, लगभग, कनफरम नहीं कह सकते लगभग 1914 की बात है यह, टाइटेनिक में बहुत सारे यात्री सवार थे बड़ा सुरक्षित जहाज बनाया था बनाने वाले ने लोग यात्रा पर थे, पानी बर्फ की चटान से टकरा गया एक्सिडेंट हुआ, पंद्रह सो लोग समुद्र में डूब कर मर गए पर उसमें भी कुछ बचाए गए, कुछ, कुछ मतलब एक या दो अब प्रशन यह खड़ा है जब पंद्रह सो मरे थे तो फिर एक दो भी मर जाते, एक दो क्यों बच गए, क्योंकि मारने वाला है भगवान बचाने वाला है भगवान बाल नबाका होता उसका बाल नबाका होता उसका जिसका रक्षक दयानिधान मारने वाला है भगवान बचाने वाला है इसलिए भारोसा भगवान पर किया करो भगवान बाल भी वाका नहीं होने देंगे आपका भगतो अब क्या हुआ श्री भारत जीने सिर्जुकालिया और उन्होंने तलवार मारनी चाही तो भद्रकाली जो खड़ी थी वो प्रगट हो गई मेरे भ diagnostic को मार रहे हो भद्रकाली ने प्रगट हो के उन्हीं दुष्टों को मार दिया और भरत जी के जीवन की रक्षा कर ली जीवन में जब आप के प्राणों की कोई रक्षा करता है तो आप ये ना सोचा करो कि फला व्यक्ति ने मेरी रक्षा की आप ये कहा करो कि परमात्मा नहीं इस रूप में मेरी रक्षा की है परमात्मा ही जीवन दाता है वही किसी ना किसी रूप में आकर हमारे जीवन को बचाती है इसलिए सबसे अधिक भरोसा भगवान पर करना सीखो सबसे जाधा भगवान ही सब कुछ कर रहे हैं रचा है स्रश्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रश्टी चला रहे है जो पेड हमने लगाया पहले उसी कफल हम अब पा रहे हैं रचा है स्रश्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रश्टी चला रहे हैं रचा है स्रश्टी को जिस प्रभू ने वही ये सरश्टी चला रहे हैं जार सरश्टी को तिस कबूरे ज़िए सरश्टी चला रहे है जो पेड हमने लगाया पहने जो पेड हमने लगाया पहने जो पेड हमने लगाया पहने ज़िए का फल हम अभका रहे हैं ज़िए सरश्टी बुदिस प्रभूरे जो तिस कबूरे जो तिस कबूरे इसका अर्थ समझ लीजिए कि जिस परमात्मान है सरश्टी रची है वही से चला रहे है तुम और हम तो केवल कट पुतली की तर नाच रहें और जो पेड कल लगाया था पिछले जनम में जो पेड अच्छे वा बुरे करमों का लगाया था उसी का फल तुम अब पा रहे हो जरा भाव के संग, मस्ती के संग जरा बुरे कराव के अखिया था जरा था जरा खिया पा रहे हो जरा दो तुम और लोगाया था जरा इसी धरा से सरीर पाए इसी धरा मैं फिर ये समाए कहने का अर्थ ये है कि हमारा सरीर भी इसी धरती से बना है माबाप के खाय हुए अन से ही तो हम बने हैं और इसी में अन्त में हम मिल जाएंगे इसी धरा से सरीर पाए इसी धरा मैं फिर ये समाए इसी धरा मैं फिर ये समाए ऐसा अच्यनी अम यही धराता इसा अच्यनी अम यही धराता इक आ रहे हैं इक जा रहे हैं रचा है सर्ष्टी पुझिस प्रभूने वही सर्ष्टी चला रहे हैं घज सब्सक्राइब हो मैं आज साकरते क्वार्स अच्यनी अम इसाथ पूरे इसे भल्रा संब आढ달 जिन्हों ने भेजा जगत में जाना तैंकर दिया लोट के फिर से आना आपने बेटे को बाजार भेजा है तो बेटा बाजार से लोट के कहा आएगा बोलो घर ही तो आएगा उसी प्रकार हम और आप संसार के बाजार में आए है और लोट करके जिस दिन तुमारा और हमारा जनम हुआ था उसी दिन भागवान ने ये तैं कर दिया था के जा रहे हो बापिस भी आना है पर यहां आकर लोग भूल जाते हैं कि बापिस भी जाना जिन्हों ने भेजा जगत में जाना तैकर दिया लोट के फिर से आना जो भेजने वाले हैं यहां पर वही फिर बापिस भूला रहे हैं रचा है स्रष्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रष्टी चला रहे हैं इसी धरा से सरीर पाएं इसी धरा में धिरिये समाएं है सत्यनीयम यही धरा का इक आ रहे हैं इक जा रहे हैं ना चाह स्रष्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रष्टी चला रहे हैं जिन्हों ने भेजा जगत में आना तैं कर दिया लोट के फिर से आना जो भेजने वाले हैं धरा पर वही फिर बापिस बुला रहे हैं रचा है स्रष्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रष्टी चला रहे बैठे हैं जो धान की बालियों में समाए महंदी की लालियों में हर डाल हर पत्ते मैं समा कर गुल रंग वी रंगे खिला रहे हैं रचा है स्रष्टी को जिस प्रभू ने वही ये स्रष्टी चला रहे इसलिए हम किस बात का हंकार करें जो रचे हैं वही चला रहे और हम तो यात्री गण हैं आज इस स्टेशन में हैं कल उसे स्टेशन में रहेंगे है ना परमात्मा ट्रेन की तरह है ट्रेन तो परमानेंट चलेगी अपने रास्ते से अब यात्री जो कल बैठा था वो आज नहीं बैठेगा जो आज बैठा है वो यात्री बदलते रहते हैं ट्रेन कहां बदलती है ट्रेन तो वही है इश्वर तो ट्रेन है और हम उसमें सवार यात्री गण है तो आज है कल रहेंगे नहीं इसका भरोसा नहीं है तो वहांकार किस बात का करें जब हमारा ही भरोसा नहीं तो वहांकार किस बात करें इसलिए श्रीव भरत जी महराज अब कोई प्रतियुत्तर नहीं तभी वहां से सिंदु सौवीर देश का राजा पालकी पर चड़के चला और एक कहार बिमार पड़ गया तो भरत जी को कहार बनाकर लगा लिया अब भरत जी कहार बनके चल रहे हैं रास्ते में चीटी थी भरत जी को लगा पाउं रख दूँगा मर जाएगी तो भरत जी छलांग लगाते हैं अच्छा भरत जी के कंधे पर रहुगण की पालकी सिंदु सौवीर देश का एक राजा था बड़ा अहंकारी था कपिल देव जी के पास जा रहा था आज कपिल भगवान के आश्रम में पहुँचे उसके पहले भरत जी से भेंट हो गई और भरत जी को पालकी कंधे पर रखे चलनी पड़ी ये राजा रहुगण वही है पिछले जनम का मरग इस जनम में राजा बन के आया क्योंकि उस रम्रग को संत की संगत में लगई न देखिए क्या हुआ भरत का मन एक म्रग में लगा था की नहीं तो भरत जी का मन लगा था उस म्रग में तो भरत जी तो बन गए म्रग और उस म्रग का मन लग गया था भरत जी में तो वह म्रग बन गया राजा रहूगन जो सत्संग करने जा रहा है। आप का मन जिसमें लगा है आपको वो बना पड़ेगा। तो श्री भहरत जी महराज रहुगण को राजा रहुगण जब चीटियों पेपाउ ना रखके भहरत जी ने छलांग लगाई तो राजा रहुगण के पाल की सिरफे ठकराई राजा रहुगण ने का क्यों रे कौन है ठीक ठीक नहीं चल रहे उचलकूद कर रहे हो कहारों ने का महराज ये भरती हुआ यहीं उचलकूद कर रहा तब भरत जी को उनके कहारों ने डाटा ए बाई ठीक ठीक चलना गलती ना करना नहीं दंड मिलेगा अब की बार भहरत जी ने देखा फिर चीटियां है तो भहरत जी ने फिर छलांग लगाई और ऐसी छलांग लगी कि राजा रहुगण के मस्तक से रक्त गिरने लगा रक्त की धार अब तो परदा हटाकर राजा रहुगण आग बबूला हो गया मूर्खो जानते नहीं मैं कौन हूँ कौन है कहारों ने कहा महराज ये है अब रहुगण का पूरा गुस्सा भहरत जी पर फूट पड़ा बहुट डाट लगाई बड़ा दुवला पतला है मेरा भार नहीं उठा सकता राजा हूँ मैं अभी तुझे मौट के घाट उतार दूँगा मृत दंड दूँगा भहरत जी चुपचाप उसकी सारी डाट सुन रहे थी मैया जी दुष्टों के मूह नहीं लगना चाहिए गाली जो आपको दे उनके मूह लगोगे भारत जी संत थे चाहते तो श्राप दे के भस्म कर सकते थे मुझे गाली देता तपश्या का बल था इनके पास पर नहीं कुट्टा आपको काटता है तो आप तो कुट्टे को नहीं काट लेते आप तो इंजेक्शन लगा के अपना इलाज करते हैं और आपने भी उसे काट दिया तो फिर उसमें और तुम्में अंदर क्या रहा श्री भरत जी महराज आज चुपचाप हैं और आज भरत जी ने राजा रहुवन से कहा त्वयोदितम व्यक्तम विप्रलब्धम भरतो हु समें स्याद दिवीर भारह गंतुर यदिस्याद दिगं में मद्वा शीवे तिरा सवुन विदां क्रवादह आज रहुवड़ ने कहा तुम बहुत दूबले पतले हो भरत जी मौटे ताजे थे तो व्यंग कर रहा है बड़े दूबले हो हमें उठानी पा रहें तब भरत जी ने जबाव दिया राजन देखिए भार तो सरीर में होता है मौटा पतला सरीर हो सकता है आतमा नहीं हो सकती आतमा तो एक जैसी है इसलिए आप जानते नहीं है आप सरीर को वातमा समझ बैठे हैं आप डाट किसे रहे हैं अच्छा आप किसी को डाटते हैं तो किसे डाटते हैं फलाने व्यक्ति को आप डाट रहे हैं तो भाई ये तो बताओ कि वो है कौन तुम जिसे डाट तुम सरीर को डाट रहे हो कि आतमा को सर देखिए सरीर अलग है आत्मा बिल्कुल अलग है सरीर और आत्मा वैसे ही अलग अलग है जैसे मोबाइल और सिम दोनों अलग अलग है मोबाइल अलग सिम अलग पर दोनों एक दूसरे के पूरक है जब तक SIM मोबाईल में न पढ़ है तो मोबाईल किसी काम करे और SIM को मोबाईल न पहे तो SIM भी अकैली किसी काम की नहीं दॉनों हैं अलग पर हैं एक दूसरे की पूरख उसी तरह आत्मा SIM जैसी है सरीर मोबाईल सेट जैसा है मोबाइल है यह मोबाइल तब तक काम नहीं करेगा जब तक इसमें सिम नहीं पड़ेगी नेटवर्क नहीं होगा वाइफाई नहीं होगा नहीं तब तक कोई काम नहीं करेगा उसी प्रकार आत्मा तो वाइफाई जैसी है आत्मा सिम जैसी है यह सरीर तब ही काम करता है जब आतमा होती है, आतमा निकल जाए, अच्छा जो आदमी मरता है आपकी भासा में तो आतमा ही तो निकलती है, सरीर तो जियों कत्यों पड़ा है, आदमी के मरने के बाद क्या विगड़ता है यह बताओ, आतमा ही तो नहीं रहती, बाकी तो सब है, आख कहीं नहीं गई, नाख कह क्यों जला देते हो आपी तो बेशते हो ले जाओ क्यों जलबा देते हो क्यों दफना देते हो उस व्यक्ति की वैल्यू तब तक थी जब तक उसके भीतर आत्मा थी सीधी बात कहें तो सरीर की कोई वैल्यू नहीं है वैल्यू तो उस आत्मा की है और सची कहूं तो तुम सरीर तो हो ही नहीं क्योंकि तुम सरीर होते तो तुम तो तब भी थे जब अनिरुद्धाच्यार कौन है सरीर नहीं हूँ मैं मैं वही आत्मा हूँ जिसके निकल जाने से लोग कहेंगे मर गया मैं वही आत्मा हूँ सरीर पाँच चीजों से मिलकर बना है प्रथवी, जल, वायू, वगनी, आकाश इन पाँच चीजों से मिलकर सरीर बना है और अंत में ये पांचों तत्व पांचों में जाके मिल जाते हैं प्रथवी तत्व प्रथवी में वायू तत्व वायू में जल तत्व जल अगनी अगनी में आकाश बचा क्या आत्मा बची आत्मा जाके परमात्मा से मिल गए आत्मा परमात्मा में फिर प्रश्न खड़ा हुआ कि तुमने जो पाप और पुन्य भोगा था उसका फल कौन भोगेगा यदि आत्मा परमात्मा में मिल गई सरीर पांस तत्तों में मिल गया तो फिर तुमने जो पाप किये हैं इसका फल कौन भोगेगा जो पुन्य किये हैं इसका फल कौन फिर क्यों करता है अदमी पाप और पुन्य क्यों डरता है पापों से क्योंकि पाप और पुन्य भोगने वाला भी कोई है तुमारे भीतर कौन भोगता है आपके भीतर के पाप कौन भोगेगा पुन्य कौन भोगेगा बताओ आप बताओ जल्दी से सोच के फिर हम बताईंगे कौन भोगता है हमारे भीतर एक चीज और है मोबाइल में मोबाइल तो है से मेह एक तीसरी चीज और होती है जिसे हम मैमोरी कार्ड कहते है मैमोरी होती है कि नहीं आपने मोबाल से कोई चीज आपने फोटो किलिक की तो फोटो जाके सेव कहा होती है चाहे फॉन की मेमोरी हो चाहे मेमोरी कार्ड हो होगी तो मेमोरी में फॉन के अंदर भी इंटरनल मेमोरी होती है होगी सेव मेमोरी में है मॉबाइल का कैमरा फोटो को किलिक कर सकता है सेव नहीं कर सकता सेव तो मैमोरी में होती है वीडियो बन सकती है पर वीडियो सेव तो होगी मैमोरी में ये कैमरे लगे हैं कैमरों में भी किनारी एक मैमोरी पड़ी रहती है memory में सारा data save हो जाता हाँ जी बस इसी तरह तुमने जो पाप और पुन्य किया है न ये तुमारी memory में save हो रहा है ये memory क्या है तुमारा सूक्ष में सरीर जिसे हम मन भी कहते हैं मन को हलके में मतले न यह मन ही तो जनम रत्यू का कारण है सारा जन्जट मनी राम का है ये जो मन है यही सूक्ष में सरीर है हमने जो भी पाप किये हैं मन में save है उनने किये हैं सम्मन में feed है जब हम मरते हैं तो हमारा सूक्ष में सरीर अच्छा सूक्ष में सरीर क्या है वो भी में आपको, आपने कभी सपना देखा है की नहीं, सपना देखा होगा, तो आप अपने कमरे में सो रहे थे, पर सपने में हरिद्वार चले गए, तो ये बताओ, सपने में आप हरिद्वार गंगा नहा रहे हो, ये कौन है, जो गंगा नहा रहा है, कौन है ये, आप तो कमरे में सो रहे हो और ये हरिद्वार कौन घूम रहा है कौन आपका मन आपका मन आपको वही स्वपन का द्रश्टा है स्वपन का द्रश्टा कौन है स्वपन का द्रश्टा मन है और मन को ही बिद्दुजन सूक्ष्म सरीर कहते हैं ये सरीर हमारा इस थूल सरीर है ये सरीर हमारा इस थूल सरीर है और मन सूक्ष में सरीर है ये तो यहीं जलाने के काम आता है पर सूक्ष में सरीर ही जाता है भगवान के घर और वहीं पर हिसाब किताब होता है कि तुमने कितना पाप किया और कितना पुन्य किया है और जो तुमने पाप किया है तो पापों का फल तुमें कीडा, मकोडे बन करके नाली का कीड़ा, मकड़ी, चमकादर ये सब बनके आना पड़ता है यही तो करमों का दंड है नर्क जाना पड़ता और तुमने पुन्य किये है तो फिर तुम्हें भगवान मनुष्य कातन देते हैं तुम्हें गलती की तो तुम्हें पाप का दंड भोगना पड़ा जब आदमी मरके जाता है तो भगवान हिसाब किताब करते हैं कितना पुन्य किया, कितना पाप किया या मराज पूरा हिसाब लगाते हैं को ने 5 किलो पाप किया है 100 ग्राम को निकिया है 5 किलो पाप और 100 ग्राम तो पहले पाप ज़्यादा है ना 5 किलो निकले अच्छा आपके कितने पाप निकलेंगे जब हिसाब होगा बताओ पांच किलो यह निकलेंगे कि कुछ कम भी निकलेंगे कितने उम्मीद है आपको हां कुछ कम ज्यादा होंगे कि पांच ही निकलेंगे दस्तों निकलेंगे निकलेंगे कुछ लोग कह रहे हैं ज्यादा कि उम्मीद है महराज ज्यादा उम्मीद है हां हम तो कहते हैं भगवान आपके एक रत्ति पाप ना निकले पर हिसाद किताब होगा तो आप लोग नअभी खूब मौज कर रहे हो खूब कपड चल रहा है, छल चल रहा है जूप चल रहा है ठेहरो ठेहरो मिलेगा, इसका भी फल मिलेगा कर लो मनमाने कर लो हाजी पांच किलो पाप जब निकलते हैं तो पांच किलो पाप का फल भोगने के लिए भगवान फिर मरत्यू लोक में भेशते हैं जाओ पांच किलो पाप तुमने किया है अब उनका फल भोग पांच किलो पाप खतम कैसे होते हैं तुम्हें मच्छर बनना पड़ता है, मक्खी बनना पड़ता है, नाली का कीड़ा बनना पड़ता है, चमगादर बनना पड़ता है, सुर बनना पड़ता है, बिल्ली बनना पड़ता है, वरक्ष बनना पड़ता है, हाथी बनना पड़ता है, सेर बनना पड़ता है, सब कुछ तो二 रांड 84 का चक्र दो बार फिर दो बार मथ्छर बनना पड़ेगा दो बार ना-ली का कीड़ा बनना पड़ेगा और 15 कलो पाक किया तो तीन बार बीस कलो डीजा तो चार बार वह फिर आप रब लगा लें न आपने कितनी बार आपकी इच्छा है बनने की 4 84 का चक्र, पुन रपी जननम, पुन रपी मरनम, ये 84 का चक्र ऐसी ठोड़ी है, भाई दसवी में कोई फेल हो जाए, तो फिर से तो पाठ एक पढ़ेगा, लेसन वन पढ़ेगा, साल भर पढ़ेगा की नहीं, और दो बार फैल हो जाए तो, दो बार पढ़ेगा की नहीं, ले अब पांच किलो पाप हैं, अब तुम्हें नाली का कीड़ा बना के फिर सब बना के अंत्म यौनी हैं गव माता की, आखरी यौनी क्या है, 84 लाख यौनियों में आखरी यौनी हैं गव, गव माता की, गव माता जो है वो अगले जनम में निश्चित कनफरम हैं कि वो मनुष् आखरी यौनी, तो 84 का चक्र घूमने के बाद आखरी में गव माता तुम सब को बनना पड़ा, हमें भी बनना पड़ा होगा, आपको भी बनना पड़ा, अब बने हैं मनुष्य, अब भाईया बचके चलना, पांच किलो कहीं फिर से ना हो जाये नहीं, फिर 84 का चक्र, और पन्य फे ना तुमारे, जब तुम पूरा 84 का चक्र भोग लेते हो, तो भगवान के पास फिर जाते हो, भगवान हमने पांच किलो पाफ भोग ली, अब क्या करें, भगवान बोले तो तुमारा 100 ग्राम पन्य था, उस सौ paranअ के बल पर तुमें भगवान पिर मनुष्य का तन देकर के संसार में भेज देते हैं, जाओ, एक और अबसर दे रहा हूं तुमें, इसलिए गो श्वामी जी लिखते हैं, कि बड़े भाग मानुस तन पावा, अर्था तुम सौ ग्राम पुन्य लेके आए हो, अच्छा कोई 200 ग्राम पुन्य लेके भी आया है, जिनके पुन अधिक होते हैं, वही भगवान पर विश्वास रखते हैं, वही सत्संग करते हैं, वही भगवान का भजन करते हैं, अरे जिनके थोड़े से पुन्य थे, उन्होंने भगवान के किरपा से मनुष्य का तन पातो लिया, पर थोड़े से पुन्य होने के कारण भगवान का पर भगवान में मन नहीं लगा, अभी भी भोगों में मन लगा हुआ happened Faga his मनवान नोð पने जंब में मनन सुक नहीं लगा हुआ है कि इनके पुन्य लगा हुआ यही है, तो भोग भोग रहे थे, तो इस जनाम वेवीन का मन भोग में तुरंत लग गए, बिना सिखाय सीख गए, जिनका पुन्य अधिक होता है, याद रखना, आप जितने लोग यहां बैठे हैं, आप जरूर अधिक पुन्य आत्मा होंगे, तभी तो कारतिक के महिने में श्रिधा आपको मिला, और बिहारी जी के दरसन मिले, और कछा मिली, और जो कछा सुन रहे हैं, वो बड़ भागी है, आपका मन भगवान में लगा है, आप अधिक पुन्य आत्मा है, जो भोगी व्यक्ती है, उससे produce उसके है, जो भगवान में मन लगाई है, जिसका पुन्य अध जहां लगता होगा उसे सबसेपन्य होंगे आपके श्री, भारत जी महाराज, राजा रहुगण को पदेश करते हैं राजन जाग शरीर भार है, आतमा भार नहीं है कर्मों का फल भोगना पड़ता है राजा रहुगन के ज्यान से भरत जी के ज्यान से राजा रहुगन का अज्यान मिटा चरणों में गिर पड़े और राजा रहुगन भगवान भरत जी से कहने लगे कि हमें नर्क जाना पड़ेगा क्या हाँ 28 प्रकार के नर्क होते हैं जो जैसा पाप करता हो से वैसे नर्क में डाल दिया जाता है राव रव महा रव तामिस्त रंद्र तामिस्त रकुम बीपाग काल सूत्र असिपत्रवन ऐसे 28 नर्क है भारत जी के द्वारा रहोगण का कल्यान हुआ भारत जी भी परमधाम को गए है अब राजा परिक्षित थर थर कापने लगे शुकदेव जी बोले भाई आपको क्या हुआ आप क्यों परिशान हो रहे है तो राजा परिक्षित जी कहने लगे महराद मुझे डर लग रहा है क्या मैं भी नर्क जाओंगा मैंने भी तो कोई पाप किया ही है मैंने संत का पमान किया है गले में मरा हुआ सर पडाला क्या मुझे भी नर्क जाना पड़ेगा तब शुकदेव जी ने कहा राजन कितना भी बड़ा पापी क्यों ना हुआ बहुत बड़े पापी हैं तो भगवान एक ओफर देते हैं हम सब को तुम पापी से महापापी हो और यदि तुमने भगवान का नाम जप लिया एक बार तो उसे नाम के बल पर ही भगवान तुम्हें भवसाकर से तार देंगे तुम्हें परिशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है पापी से पापी व्यक्तिवी भगवान का नाम लेके तर सकता है वो श्वामी जी लिख रहे हैं कल युग जोग ना कल युग जोग ना जग्य ना ग्याना एक अधार जामे गुण गाना क्रते यद्यायते विश्णूं त्रेतायां यजदो मखई द्वापरे परिचर्यायां कल युग के शवकी इल्टेनाद सत्यूग त्रेता द्वापर में जोगती यग्द करने से जप करने से तप करने से समाधी लगाने से सेवा करने से मिलती थी कल युग में वही गती केवल भगवान का नाम जपने से मिल जाएगी भगवान का नाम विश्वास के संग जपो फिर कल्यान हो जाएगा भगवान का नाम विश्वास के संग जपना सीख लो कल योग्य के वल नाम अधारा सुमरी सुमरे नर उते रहे पारा कल योग्य के वल नाम अधारा सुमरे सुमरे नर उते रहे पारा तुम ही मेरे मन्दिल तुम ही मेरे पूजा तुम ही देवता तुम ही देवता तुम ही मेरे माथे की बिंदिया की धिल्मिन सच कहूं भागवान ही मेरे माथे की बिंदिया है जैसे नारी की सोभा बिंदिया के विना नहीं है नारी कितनी भी सुन्दर हो पर सोहागन इस्त्री को तो बिंदि लगाने की बड़ी जैसे नारी का मस्तक बिंदिया के विना अधूरा है उसी प्रकार हमारा जीवन भी भगवान की भक्ती के विना अधूरा है जैसे नारी की सोभा माथे की बिंदिया बढ़ाती है ऐसे जीवात्मा की सोभा उसकी भक्ती बढ़ाता है भक्ती बढ़ाती है तो भगवान की भक्ती तो हमारे माथे की बींदिया है श्री अजामिल जैसा पापी अजामिल बहुत बड़े पापी थी केवल पाप करते थे पत्नी थी तो भोग भोगते थे बस कोई काम नहीं था इसके सिवा पर वो पापी से पापी अजामिल भी उनके घर एक संत आये और संतों ने उनके बच्चे का नाम कह दिया कि इसका नाम ना रायन रख देना बस अजामिल तो कभी जपानी कभी पूजा करी नहीं केवल पाप करता है जुआ खेलता है शराब पीता है सारे गंदे गंदे गलत गलत काम करता है वैस्याओं से संपर्क बना है इसका संबंध बना है इसका ऐसे घिनोने और गलत काम श्री अजामिल करता है पर वो अजामिल जब मरता है तो मरते समय उसके मुझे धोके से अपने बेटे का नाम निकल लिया और उस परमात्मा ने अपने पार सदों को भेज दिया जाओ इस भगत को लेकर आओ बड़ा अच्छा है मुझे पुकार रहा है मरते समय इसलिए हम आप से कह रहे हैं इसलिए हम आप से कह रहे हैं कि मरते समय भगवान का जरूर इश्मर्ण करिएगा हे नाथ इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले गोविन्द नाम लेकर मेरे प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकले गोविन्द नाम लेकर मेरे प्राण तन से निकले उस वक्त जल्दी आना नहीं शाम भूल जाना मुरली मदुर बजाना जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी पीतां बरी कसी हो ओटों पे कुछे हसी हो जब मन मैं ये बसी हो जब प्राण तन से निकले श्री गंगा जी कतट हो मेरा सावेरा निकट हो मेरे मुख में तुल सी दल हो जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी आना जरूर आना राधा को साथ लाना मुरली मधुर बजाना कब जब प्राण तन से निकले हे गोविंद हे नाच बस इतनी किरपा करना गोविंद के बस जब मरूं तो आपका नाम मेरी जिहवा पर हो तेरा नाम कंठ आवे कोई रोग ना सतावे मन तुछ तुछ में ही लगावे जब प्राण तन से निकले इतना तो करना स्वामी भगवान से यही प्राण न करो कि हे नाच मैं आपको कभी भूलूं नहीं सदा भगवान का चिंतन करता रहूं और आप बिलकुल परिसान न होईएगा जब भगवान पर विश्वास आप रखेंगे तो भगवान ही सारे काम बनाएंगे आप तो प्रार्चना कर देना कि हे नाच मेरी तो एक्षा है कि जब प्राण निकलें तो आप ही मुझे कृतार्च करने के लिए मुझे धामने के लिए आएं है ना और मुझे विश्वास है कि जब कनहिया मेरे संग है तो फिर हमें डरने की कोई जरूरत नहीं साविरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है इसके रहते कोई कुछ कहे बोलो किसी की ये आउकात है आओ जरा गोविंद को अपने संग रखते हैं और जब आप हो तो डरने की क्या बात है साविरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है साविरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है इसके रहते कोई कुछ कहे बोलो किसी की ये आउकात है साविरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है साविरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है हरी बोलो हरी बोलो हरी बोलो चाए काली घटाएं तो क्या इसके छतिरी के नीचे हूँ मैं चाए काली घटाएं तो क्या इसके छतिरी के नीचे हूँ मैं आगे आगे ये चलता मेरे मेरे मालक के पीछे हूँ मैं इसने पकड़ा मेरा हाथ है बोलो डरने की क्या बात है साबिरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है साबिरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्यों मैं भटकूं यहां से वहां इनके चरणों में बैठना जूठे स्वारत के रिस्ते सभी मेरे काना से रिस्का बना जूठे स्वारत के रिस्ते सभी मेरे काना से रिस्का बना ये कराता करामात है बोलो डरने की क्या बात है साहो ला जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है यहां आनंद की लगती जड़ी ऐसे महफिल सजाता है यहां आनंद की लगती जड़ी ऐसा आनंद सजाता है हम क्यों नए दिवाने बने ऐसे जलवे दिखाता है हम क्यों नए दिवाना बने ऐसे जलवे दिखाता है दिल चुराने में विख्यात है बोलो डरने की क्या बात है दिल चुराने में विख्यात है बोलो डरने की क्या बात है सावरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है सावरा जब मेरे साथ है बोलो डरने की क्या बात है इसके रहें कोई कुछ कहे बोलो किस की ये आवबात है बोलो किस की ये और आद है बोलो तरने की क्या बात है छाए काली घटाएं तो क्या इसकी छतिरी के नीचे हूँ मैं आगे आगे ये चलता मेरे मेरे मालिक के पीछे हूँ मैं इसने पकड़ा मेरा हाथ है बोलो तरने की क्या बात है भगवान का नाम जपोगे तो फिर आप कितने भी पापी क्यों ना हूँ गोश्वामी जी लिख रहे हैं कितना भी बड़ा पापी हूँ भगवान की शरण में आजाए तो भगवान उसे भवसागर से पार लगा ही देते हैं धुंदकारी का उध्धार हुआ चित्रकेतू का उध्धार हुआ चित्रकेतू व्रत्तासुर का उध्धार हुआ व्रत्तासुर के पुत्र चित्रकेतू तृता सुर पिषले जुनम में चित्रकेतू छेन के बेटे मैंने का मन लग गया था चित्रकेतू राजा का जब बेटा मरा तो राजा रौने लगे कि हमारा बेटा मर गया भगवान तुमने गलत किया कई बार जब आपके अपने कोई मर जाते हैं तो आप भी रोते हैं भगवान आपने गलत किया, उस समय लगता है कि गलत किया, कई लोग भगवान की भक्ति छोड़ देते हैं इसलिए कि भगवान आपने हमारे संग गलत कर दिया, इसको कई अच्छा ये बताओ आपके आप भ भक्ति करो कुछ भी करो पर मरना तो पड़ेगा, इस सत्तिता से भागो मत, इस सत्तिता को स्विकार करो, और कोई मर गया तो चलिए दुख की बाद तो है, पर उसे दुख में कव तक डूबे रहोगे, क्या मिलना है उस दुख में डूबने से, प्रकरती की सच्चाई को क्यो को न कर रहे हो क्यों नहीं स्विकार कर लेते अरे भाई आप भी मरोगे मैं भी मरूंगा आप अप कोई मर गया तो हम लोग रोते हैं फलाना मर गया अरे उसकी मरत्यू पर रोते क्यों हो तुम भी मर रहे हो अपनी तैयारी कर लो कुछ तुम भी तो मरोगे चित्र केतू का बेटा मर गया, रौने लगे मेरा बेटा मर गया नारजी ने समझाया, मत रो तुम ग्यानी हो, भिर भी रो रहे हो ना महराज हमारा तो बेटा मर गया, भगवान की इतनी भगती करी भिर भी मर गया अरे भाई भगवान की भगवान की भगवान की तो क्या बेटा नहीं मरेगा क्या हम नहीं मरेंगे क्या तुम नहीं मरोगे नर्सी महता का भी बेटा मर गया था नर्सी महता ऐसे भगवान को सामने खड़ा कर लिया था उनका भी तो बेटा मर गया था, 25 साल की उमर में, उन्होंने तो ये नहीं कहा कि मैं तेरी भक्ती करता हूँ तुने बेटे को, अरे भाई, देखो, बेटा मेरा हो या तुमारा हो, जिसकी उमर जितनी परमात्मा ने फिक्स की है, वो उतना रहेगा, परिसान ना हुआ करो, जिसके जीवन में जितना सुख मिला है, लिखा है, जिसके जीवन में जितना सुख है, मिलकी रहेगा, और जितना दुख है सो, मिलकी रहेगा, तुम ना सुख देने वाले कोई हो, ना तुम दुख देने वाले कोई हो, अपने अपने करमों का फल इंस आथ श्री नारत जी ने समझाया मत रो मत रो मत रो नहीं बेटा रो चला गया रोई हिंगे लगा रॉने तब नारत जी ने मरे warm बेटे को जिंडा कर दिया ले तेरे को बेटा जी यह ले अब बेटा जिंदा हुआ तो चित्र के तू दोड़ पड़े आ, तुझे गले से लगा लूँ, गले लगाने दोड़ा, तो बेटे ने कह दिया ख़बरदार, गले वले मत लगाना, पहले ये बताओ, तुम कौन हो, चित्र के तू बोला, मुझे नहीं जानता, मैं तरह पिताओं, तेरे लिए रो रहा था, ये नारज जी ने जिन्दा किया है, तब उस बच्चे ने कहा, पिता जी, किस जनम के बाप हो, ये भी तो बता दो, मेरा तो करोडों बार जनम हो चुका है, हाँ, मेरा तो एक बार नहीं, दो बार नहीं, करोडों बार जनम हो चुका है, किस जनम के माई बाप हो, किस जनम के रिस्तेदार हो ये भी तो बता दो जैसे सौ का नोट दो हजार का नोट जो आज आपके पास है आपके पहले ये किसी और के हाथ में था उसके पहले ये किसी और के हाथ में था जब आपके पास है तो नोट को आप अपना कहते हैं जब आप से निकल के किसी और के हाथ मजाएगा तो वो भी कहेगा ये नोट मेरा है हा की ना बोलो दो हजार का नोट आपके पास है तो आप कहेंगे मेरा है मेरे पास आएगा मैं कहूंगा मेरा है मेरे से आगे जाएगा तो मैं कहूंगा मेरा है उसके आगे आप बताओ वो किसका है बताओ किसका है वो नोट किसका है उसी में लिखा है भारती रिजर्व वैंक लिखा होता है कि नहीं वो नोट उसका है जब चाहे बंद कर दे जब चाहे आप से ले ले आप कुछ नहीं कर पाएंगे वो नोट सरकार का है तुमारे पास है काम चलाने के लिए चलाओ, उसके बाप मत बनो के मैं इसका मालिक हूँ, उसी प्रकार, बेटा, बेटी, पती, पतनी, सब भगवान की बैंक से आए हैं, सब भगवान के हैं, जब चाहेगा बुला लेगा, तुम्हारे पास हैं, तो अपना करतब बे करो, संग रहो, ख ने क्या कर लिया, और दो हजार के भी बंद हो जाएंगे, तो तुम और हम क्या कर लोगे, तो जिसको बंद होना था बेचारे, तो हजार और पांच सो के तो बंद हो गए, पर सो का बंद नहीं हुआ, तो जिसको जब बंद होना होगा, हो जाएगा, नहीं होना होगा, नही करो कि बस किसी के जीने मरने से तुमारा कोई लेना देना नहीं फिर भी जबरदस्ती रो रहे हो परिशान हो रहें तो आप लोग इतना सुंते हैं कछाएं पर घर जाते जाते सब बह जाती है कोई किसी पड़ोसी के भी मरने में लोग रोने लगते हैं, हमारे यहां तो एक मैया थी, उसके आशू नहीं आती थी, तो विचारी जंडू भाम लेकर जाती थी, नहीं रोएंगे तो लोग क्या कहेंगे, बताओ, रोव नहीं रही है, लगाती रहती थोड़ी थोड़ी दिर मैंगे, तो कई बार ना फॉर्मेल्टी भी करने ही पड़ती है, हां मैं तो लगता है, आप लोग फॉर्मेल्टी करते रहते हैं, क्यों, माताओं बड़ा खतरनाक रोती हैं पर, हमें डर लग जाता है कई बार, पता नहीं कहां सीखी लेती हैं, ऐसा पहले कभी नहीं देखा हैं इनको रोते हुए, जब कोई मरता है तभी इनका एक्षन चालू होता, उल्टा सीधा रोती हैं, अरे सीधा सीधा रोलो चुप चाप, कहीं क्या क्या कहके आदमी को हसी ही आ जाए, ऐसा ऐसा माता है रोती हैं, खईबार लगता ही नहीं कि मरे में आये, लगता कॉमेडी देखने आये, कॉमेडी सो चल रहा है, तो ऐसे रोया करो के रोने टाइप का लगे, और ज़्यादा भी मत रोया करो, दो चार बहाली है बस बागी भगवान के लिए बचा के रखो, भगवान के लिए एक नहीं हो जमाने के लिए लाख आसू बहा दिये, बताओ, भगवान के लिए आसू नहीं बहते, भहारी जी के दरसन करके आजाते हैं, आसू नहीं बहते, प्रेम के दो आसू वहां नहीं बहाए, और कोई मर बस जाय तो बाल्टियों से आसू अरे जमाने के लिए आसू बहाए हो, नासूँ की वैल्यू क्या है, कुछ नहीं बैल्यू है, भगवान के चरणों में दो आसु बहे होते तो वो बड़े महत्व पूर्ण थी बड़ा महत्व रखते हैं वो आसु जो भगवान के लिए बहते हैं और वो आसुओं की कोई कीमत नहीं है जो संसार के लिए बहते हैं इसलिए अब निरने आपका है मैंने तो भाई आपको दरपन दिखा आप संसार के लिए भी रो सकते हैं, भगवान के लिए भी रो सकते हैं, कहां रोना है, मर जी आपकी है, किसी के मरने में मत रोया करो जादा, छुप रहा करो, भगवान को याद किया करो, याद किया करो कि तुम्हें भी ऐसे एक दिन मरना है, तुम भी ऐसे सिथिल हो जाओग जब तुम किसी की अर्थी देखा करो तो अपने आपको imagine किया करो कि एक दिन तुम भे ऐसे लेटोगे और लोग तुम्हें चार लोग ले जा रहे हों ये तुमारा ही भवish्य है जो आज तुम देख रहे हो ये तुमारा ही भवish्य है ये घटना तुम्हारे संग भी घटेगी मेरे संग भी घटेगी बचेगा कोई ने क्यों रोती हो जब मैं किसी को चिता में जलता हुआ देखता हूँ तो मुझे अपनी यादा जाती है देखो राम जी अपने को भी चलना इसलिए ज़्यादा चक्कर मना पड़ो ऐसी जलना ऐसी अपनी भी चमडी जलकी गिर जाएगी हाँ जी मैं तो जब भी चिताओं को देखता हूँ तो अपनी याद कर लेता हूँ आप लोग करते हो कि नहीं मैं तो अपने आपको इमेजन कर लेता हूँ कि मैं भी यह सी जलूँगा आप लोग तो बहुत ड़ते हैं नहीं नहीं मरें ना अरे कव तक नहीं मरोगे सत्य यही है कि मरोगे तो क्यों भागना उस चीज से जो सत्य है जो सत्य है उससे भागोगे कब तो भागने से होगा क्या तुमारे बाप दादे भी भाग रहे थे क्या बचे और तुम भी भाग रहे हो तो क्या बचोगे इसलिए स्विकार करो आप भी जब मरें तो घरवालों से बिल्कुल स्पष्ट कह दें कि हमारे मरने में ज़्यादा रोना होना नहीं क्योंकि तुमारा तो क्या है तुम रोध हो के तेरा दिन बाद रसगुले ढूंडते फिरो के भी रसगुले लाना तेरही खाने जाओ दुनिया के लोग तो तेरा दिन बाद रसगुले खाते हैं उनका कुछ नहीं बिगड़ना पर तुम संसार को देखते-देखते-मरोगे तुमारी दुरगती हो जाएगी इसलिए मरते समय भगवान का चिंतन करते-करते मरियेगा मरते समय इतना तो करना स्वामी जब प्राण तन से निकलें गोविंद नाम लेकर मेरे प्राण तन से निकल दुनिया वालों का कुछ नहीं बिगड़ना बिगड़ना है सिर्फ तुमारा दुर गती होगी तो दुनिया वालों की नहीं होगी तुमारी होगी सद गती होगी तो दुनिया वालों की नहीं तुमारी होगी इसलिए तुम अपना देखो जमाने की जक्कर में ना पड़ो ये ज्ञान जब बच्चे ने दिया कि पिता जी मैं तो कई जनम से आया गया तुम किस जनम का मानते हो पिता को वैराक हो गया अभी बेटा बेटा करके रो रहे थे बेटे ने ग्यान दिया तो घर से मन हट गया वही चित्र के तुजा करके ब्रत्तासुर बनते हैं पाप के कारण और वही ब्रत्तासुर इस जनम में इंद्र के हाथ वा मारे गए उनका उधार हो गया मुक्ति हो गई भगतो एक बार भगवान को प्रहलाद के लिए नर्शिंग बन करके आना पड़ा यदा देवे सुवे देसु गौसु विप्रे सुसाधुसु धर में मैच विद्वेशा सवायो विनाश्यती प्रहलाद जी भगवान के बड़े अच्छे भगत थी बहुत छोटी सी अवस्था थी पाँच वर्स की एज थी प्रहलाद जी पाँच वर्स की उम्र से ही भगवान में लग गए और हम लोग इतने बुढ़े हो गई अभी भी मन नहीं जा रहा है प्रहलाद जी प्रहलाद जी बस एक ही नाम जबते हैं बस स्रीमन नारायन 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 प्रहलाद जी नारायन नारायन जबते हैं एक दिन हिरन्य कश्वपु ने कहा बेटा ये नाम किसका जप रहे हो प्रहलाद जी ने कहा पिता जी ये भगवान का नाम है आप भी जपा करो प्रहलाद हिरन्य कश्वपु बोला मैं खुद भगवान हूँ तो मेरा नाम जपो ये किसका नाम जप रहे हो तुम मेरा बजन करो आप लोग कहते हैं ना हमारे ससुरजी नास्तिके हैं हमारे पती नास्तिके हैं हमारा घर नास्तिके हैं अब हम नास्तिकों के बीच में भक्ति कैसे करें कई बार आपके इर्द गिर्द नास्तिक लोग मिल जाते हैं कई बार आपको ऐसे लोग मिल जाते हैं जो ये कहते हैं कि भगवान तो हैं ही नहीं, कई बार आपके सामने भगवान को गाली देने वाले लोग भी मिल जाते हैं, बस आपके लिए ही ये घटना भागवत में लिखी गई है, ये कथा लिखी गई है, प्रहलाद का परिवार भ बिमुख थे कौन? शुक्राचार जी, संदामर्क जी, सब बिमुख थे, पूरा परिकर बिमुख था भगवान, एक प्रहलाद जी थे, जो भगवान का भजन करते थे, अब बताओ, कि जो सारे लोग भगवान को गाली दे रहे हो, सुबह से साम तक, उनके बीच में प्रहलाद जी जी से सीखे, बिसम परिष्थिती में, छोटा सा बालक, पांच साल की अवस्था है, और प्रहलाद जी बस नाराया, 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 जबते हैं, कोई और ने केवल नाराया, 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 नाम जबते हैं, भगतो, प्रहलाज जी के पिता ने बहुत गुशे में कहा की आखरी बार समझा रहा हूँ अब भगवान का नाम तुने लिया तो तुछे मार डालूँगा प्रहलाज जी ने कहा मार डालूँगा क्या मार दो देखो कई लोग आपको कोई गले में तलवार रखके कहे कि भगवान का नाम मत ले ना मार दूँगा तो कई लोग डर के मारे छोड़ देगी ठीक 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 तुम क्या कह रहे है पर प्रहलाद जी के तो गले में तलवार लटक रही थी उस विसम परिस्थिती में भी भगवान का भजन होने इसका अर्थ यही है कि प्रहलाद को भगवान कब मिले भगवान तब मिले उसके पहले प्रहलाद को पीने को जहर मिला हिरन नकश्यकों ने प्रहलाद को क्या पिलाया जहर पिला के मारना चाहा मर जा जहर पीके पर प्रहलाद ने जहर तो पी लिया पर भगवान बचाने वाले हैं तो जहर क्या मारेगा प्रहलाद ने जहर पी लिया बाल भी माका नहीं हुआ तब हिरन कश्यपों ने अपनी बहन को बुलाया होलीका आजा बहन तुझे अगनी ने वर्दान दिया है ब्रह्मा जी ने वर्दान दिया तू आग में कभी जलेगी ही नहीं परहलाद को पकड़के बैठ गई और होलीका ने आग लगा ली इस विश्वास से कि भगवान तो मुझे जलाएंगे नहीं क्योंकि होलीका को बर्दान था पर आज वो बर्दान उल्टा पड़ गया होलीका तो जल गई आग ने उसे तो जला दिया और भक्त का बाल भी बाका नहीं हुआ देख लो ये प्रहलाद के विश्वास की ही ताकत तो थी मेरी मा आग में भी ताकत नहीं है कि वो भगवान की आग्यां का उलंगन कर सके तुम भगवान की शर्ण में चले जाओ आग पानी बन जाएगी भगवान बनाएंगे तुम नहीं बनाना भगवान करेंगे तुमारे लिए से बस विश्वास तो रखो प्रहलाद जी को भगवान अंत में मिले हैं याद रखना मिरी मा पहले प्रहलाद जी को भगवान तक पहुँचने के लिए जहर पीना पड़ा आग में लेकर होली का बैठी आग में जलना पड़ा भगवान ने बचाया पहाड से फेक दिया हिरन कशपुने हाथी के पाउं के नीचे दवाया प्रहलाद को हिरन कशपुने लाख प्रयास किये थे प्रहलाद को मारने के याद रखना मिरी मा भगवान सहज मैं नहीं मिलते भगवान तब मिलेंगे भगवान के पहले तुमें जहर मिलेगा तुमने जहर पीना सीख लिया जहर कर्थ है दुनिया की कड़वी बातें सुननी सीख ली और कड़वी बातें सुनकर भी तुमने भगवान के विश्वास रखा तो भगवान निश्चित मिलेंगे और दुनिया की बातों में पढ़ करके तुमने भगवान को भोला दिया तो फिर ना घर के ना घाट के किसी को साहज में भगवान मिले हो सो कहो प्रहलाद को भी आग के अंगारों में चलना पड़ा अंगारों में चलना पड़ा, जहर पीना पड़ा हाथी के पाउं के नीचे दवाया है पर बचाने वाले भगवान जो ठहरे प्रहलाद जी को हिरन कश्यपु ने पढ़ने के लिए भेज दिया संदा मर्क के घर प्रहलाद जी पढ़कर आये तो हिरन कश्यपु ने पूछा बेटा तुमने इतने दिन में क्या पढ़ा हमें बताओ क्या अच्छी बात सीखी तब प्रहलाद जी ने कह दिया पिता जी आप भी मेरी तरह भगवान का ध्यान किया करो हिरन कश्यबू को बहुत गुस्सा आया तलवार निकाल ली पर लोगों ने रोका, रुक गए अच्छा आप अपनी जगह प्रहलाद की जगह जरा अपने आपको रख के देखो कि आपके पिता आपको तलवार लेके खड़े होते कि तुने एक बार नाम लिया तो तिरी जिहवा काट बूंड़ा ऐसी स्थिती में भी प्रहलाद जीव ने भगवान की भगती नहीं छोड़ी इसका ये कठाएं क्या सिखा रही हैं हमें ये क्या प्रेरणा दे रही हैं हमें ये कठाएं हमें यही सबक दे रही हैं कि किसी भी हाल में चाहे तुमारी गर्दन कर जाए उस हाल में भी भगवान को भूलाना नहीं चाहिए भगवान के लिए मर जाना ही उस परमात्मा की प्राप्ति का साधन है अब आज तो ऐसा कोई नहीं कि तुमारे गले में तलवार ही रखे पर फिर भी ऐसी विसम परिस्थितियों में भी हमने सुना प्रजवी राज चोहान के प्रसंग में महराणा प्रताप प्रजवी राज चोहान जी के प्रसंग में सुना पढ़ा कि इनहें भी पकड़ कर अंत में धरम परिवर्तन कराना चाहा था मुगलों ने प्रजवी राज चोहान की तुम आखें फोड़ दी थी तुम्हें छोड़ देंगे पर प्रचवीरा चोहान ने कहा कि जो व्यक्ति अपना धर्म छोड़ दे वो व्यक्ति फिर व्यक्ति कहां बचाई उस इंसान का क्या महत्व है जो अपने धर्म को त्याग दे अरे अनिरुद्धाचार अनिरुद्धाचार तब तक ही तो है जब तक अपने धर्म का पालन कर रहा है आप अपने धर्म को भूल जाएं तो आपका और मेरा अस्तित्व क्या है एक व्यक्ति की पहचान उसका धर्म ही तो है आज राजा हरिश्चंद्र को हम याद क्यों करते हैं क्योंकि वो धर्मात्मा थे करणों को याद क्यों करते हैं क्योंकि वो धर्मात्मा थे बीर सिवाजी को याद क्यों करते हैं वो धर्मात्मा थे ये प्रत्वीराच चोहान जी की कथा मैं क्यों सुना रहा हूँ क्यों कि वो धर्मात्मा थे मर गए आख फोड़ दी मुगलों ने तो फोड़ दी आख फोड़ वाली अब सोचो के गरम सरीया तुमारी आखों में कोई ठूसे और कहे कि धर्म परिवर्तन कर लो नहीं ठूस दूंगा तो वादमी तो डर के मारे कहे ठीक है भईया तू क्या कहता है मैं वो कर लिता हूँ पर धन्य है ये महापुरुस कहके गए है कि मर जाना ठीक है पर अपने धर्म का त्याग करना ठीक नहीं अपने इश्वर का अपने आराध्धिका त्याग करना ठीक नहीं है विभीशन लंका में रहते थे रावड हर दो चार दिन में दो चार लाज जमा देता थे विभीशन ये क्या जब रहा है राम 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 पागतरी बुद्धी खलाब हो गई विभीशन को लाज पड़ते रहते थे रावड मारता रहता था लंका में रहते थे विभीशन जी रावड की लातें बातें सब खाते थे उस हाल में भी जब की वहां तो सुख सुभी धाएं बहुत थी रावड के पास कौन से सुख की कमी थी और विभीशन को क्या सुख की कमी थी क्या रहने को अगर नहीं था कि पतनी नहीं थी कि भोग नहीं थे सब कुछ तो었ा फिरभी उस लंका में रहकर विभीशन ने भगवान को याद किया और भाई ने लाध मार के घर से निकाला तो निकल गया अपना संसार का सुख त्याग दिया पर राम को नहीं त्यागा विभीशर ने और आज तुम्हें संसार के कोई लोग कह दे कुछ दिन पहले देखा कुछ दिन नहीं कुछ वर्सों पहले मैंने देखा कि लोगों ने भगवान संकरजी को अपने घर से निकाल दिया था एक बाबा जी ने कहना शुरू कर दिया था हमारी फोटो रखो क्रिपा आएगी लोगों ने भगवान को घर से निकाल दिया अब आप बताओ कि कोई ये कहे कि तुम अब कोई आपका पडोसी कहे कि भैया तुम हमारे वाले भगवान को पूझ लो तुमारी उपर लक्षमी बरसेगी तो सायद कोई छोडवी दे शायद कोई छोडवी दे पर याद रखना जो अपने धर्म पर अड़िग गए कोई हम से कहे कि अनुरुधध चारजी आपको हम पूरी संसार की संपत्ति दे रहे हैं आप राम को भूल जाईए, कृष्ण को भूल जाईए तो सारी दौलत भैया और हमारे पास है वो भी तुम ले लो पर हम तु अपने राम को नहीं, अपने क्रृश्ण को नहीं देज़ें rejected उनको बूलकर फिर हमारे पास बचेगा क्या? क्या बचेगा? हम दौलत का करेंगे क्या? बांद के लिए जाएंगे? भैया, हमारे राम जी तो हमें भूखा रखें हमारे कृष्ण जी तो हमें चार-चार जन भूखा रखें और हमारे को मरना भी पड़े तो मर जाएं उस हाल में भी मुख से राम नाम नहीं जाएगा कृष्ण नाम नहीं जाएगा हम कोई दौलत के लिए थोड़ी भगवान की भक्ति करते नहीं दैबो चूला ना जला चार जन कोई फरक नहीं भूखे मरेंगे और जादा क्या होगा ग्या हूं को पीसे होगे तो आटा बनेगा आटा को पीसे होगे मेंदा बनेगा मेंदा को पिसके क्या बनाओगे तो हम तो पिसे मेंदा हैं हमें क्या पीसे होगे इसलिए भगवान को कभी ना भूलो प्रहलाद जी के गले पर छुरी थी पर हिरन कशप ने कहा नाम छोड़ दे मैं तुझे राजा बना दूँगा प्रहलाद जी ने कहा पिता जी आप बने तो हैं राजा मैं आप जैसा राजा बने के क्या करूँगा भगवान का द्रोही राजा बन जाए तो क्या करूँगा द्रोही बन के जिस परमात्मा ने अरे हम वो लोग हैं कि जो हमें एक गिलास पानी पिलाता है हम उसका भी धन्यवाद देना नहीं भूलते उसके भी शुक्र गुजार होते हैं अब बताओ कि हम एक गिलास पानी कोई पिलाए तो हम उसका भी धन्यवाद देते हैं तो जिस परमात्मा ने ये सरीर दिया है क्या हम उसके शुक्र गुजार नहीं है क्या हम उसे धन्यवाद ना दें क्या हम उसे ही भूल जाएं जिसने हमें ये तन दिया प्रहलाद ने समझाया पिता जी बुद्धी मारी गई है आपकी तो ठाके पटक दिया प्रहलाद ने नवधा भक्ती का उपदेश कर दिया पिता श्री पहली भक्ती है सत्संग करना सीखो दूसरी भक्ती है कीर्टन करना सीखो सत्संग रोज किया करो कछा रोज सुना करो ये मत कहा करो के रोज रोज क्या कछा सुने अरे रोज रोज तुम रोटी खाते हो के नहीं रोज रोज पानी पीते हो के नहीं पानी पीने से, रोटी खाने से, सरीर पुष्ट होता है, भजन करने से तो आत्मा पुष्ट हो जाती है, इसलिए रोज भजन, रोज कछा सुनने की आदतों हो, रोज कीर्टन करो, काम करते हुए भगवान का चिंदन करते रहो, काम करते रहो ना, जपते रहो श्रवर्णम कीरितनम विष्णो स्मर्णम तीसरी भक्ती है भगवान का इस्मरण भगवान का क्या करना चीए? काम करते हुए इस्मरण भगवान करते है इस्मरण कैसे? जैसे एक मा अपने बेटे का इस्मरण करती है काम करती हुई अपने बेटे को ध्यान में रखती है क्या कर रहा होगा मेरा बेटा अरे किसी मा का बेटा अमेरिका चला जाए तो मा काम करती है पर काम करती हुए बेटे को याद करती है उसी प्रकार भक्त को चाहिए कि काम करता जाए और भगवान को याद करता जाए बस यही तो श्मर्ण है श्रवणम, कीर्दिनम, श्मर्णम, पाद सेविनम पाउं दवाया करो अपनी मा के अच्छा बताऊ आपने आखरी बार अपनी मा के पाउं कब दवाये थी कुछ याद है याद है नहीं याद है जिस मा ने तुम्हें जनम दिया है उस मा को भूल गए मा के बदल तुम इस धर्ती पर सांस ले रहे हैं और उसी मा को बढ़ापे में छोड़ दिया आज बेटे बहुत सारा काम का लोड लेके रखते हैं और उस काम मैं अपनी मा को उस समय देना भूल जाते हैं मैंने बहुत सारी माओं को देखा है बुढ़ापे में अक्केली बना करके खाती है सरीर चलता नहीं पिर भी रोटी बना रही है बुढ़ापे में और बहु बेटा सब है पर बेटा बहु को समय कहा है देखने का के बुढ़ी मा अरे ये वही मा थी ना जिसकी गोद में तुम कभी खेला करते थे ये वही मा है ना जिसने छाटी से लगा कर अपना दूप पिलाया था ये वही मा है ना जो कभी भूखी रहकर भी तुम्हें खिलाया करती थी आज वही मा बुढ़ी हो गई तो तुमने अपनी मा को रोटी देना भी उचित नहीं समझा उसका हाल चाल पूछना भी उचित नहीं समझा तुम इंसान हो की क्या हो अरे अपने मा का दर्द तो देखना पाए मा की पीडा तो दूर करना पाए तुम किसकी पीडा दूर करोगे तुम अपनी मापर तो दया करना पाए बुढ़ी मापर बुढ़ी सास पर दया ना कर पाई बहुए जो बहुए नहीं की दया मैं उनसे कह रहा हूँ जो सेवा करती हैं अपने सास ससर की मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ और जो नहीं करती हिसो प्रार्ठना करता हूँ अरे तुम सास और बहु के नाते से नहीं एक इंसानियत के नाते से तो बूढ़ापे बुढ़े आदमी को दो रोटी देते रहो हां? बूढ़े मा को रोटी देते रहो कहां तुमारी मा किसा हाल में पड़ी हो? तुम्हें कोई खवर भी है के नहीं कैसी संतान हो तुम कल को तुमारे बेटे तुमारे साथ यही विवहार करेंगे तब पता चलेगा कि तुमने क्या गलत किया था अपनी मा के साथ कितना कश्ट हुआ होगा उस मा को जब बेटे ने माबाप को घर से निकाल दिया खाने को रोटी नहीं दी रहने को जोपड़ी नहीं दी क्या गुजरती होगी उस मापर किससे कहने जाए वो मा अरे मा तो ऐसी होती है कि बेटा अत्याचार करता है फिर भी वो मा बेटे की सिकायत नहीं करती, फिर भी वो मा यहीं कहती है कि मेरा बेटा बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है तुम उसको रोटी नहीं देती और वो तुमारी तारीफ करते ठकती नहीं है आज इंसान इतना अमीर हो गया है इतना अमीर हो गया है कि अपनी मा को भूल गया भगवान किसी को इतना अमीर ना बनाए कि तुम अपने संसकारों को भूल जाओ अपनी संस्कृति को भूल जाओ अपनी मा को भूल गए तु अरे भाई मा का खयाल तो रखना था तुम्हें मा की सेवा तो करनी थी तुम्हें रात को जाते काम धाम से तो दो मिनट पाउं दबा देते मा से पूछ लेते मा कैसी हो कोई चीज की कमी तो नहीं है हस कर दो बातें ही कर लो अपनी मा से पूछ लो की तुमारा दर्द कम हुआ की नहीं दबाई ली तुमने टाइम से कि नहीं पूँच लो अपनी मा के बारे में दो मिनट पाउँ दबादोगी तु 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 तुम्हारा वजन कम नहीं हो जाएगा अरे भाई कहते हैं मा की दुआ कभी खाली नहीं जाती पर ये बात भगवान से भी टाली नहीं जाती बरतन मांज कर चार बच्चों का पेड़ भरती है मा उन चार बच्चों से एक मा पाली नहीं जाती यही दुरुभाग गए चार बच्चे मिलकर एक मा को नहीं पालते यही तो दुरुभाग गए ऐसा भारत नहीं था इस भारत में श्रबन जैसे बच्चे होते थे इस भारत में राम जैसे बच्चे होते थे कि राम ने अपनी मा से मा ने कहा बेटा बनवाज जाना है बिल्कुल ठीट जा रहे हैं चले गए मा की आग्या पलकों पर मा को पैसे नहीं दे रहे हो मत दो बुढ़ापे में मा को पैसे की क्या जरूर अच्छे कम से कम प्यार से रोटी तो दे सकते हो प्यार से बोल तो सकते हो मीठी वानी तो बोल सकते हो मा से भी प्यार के दो शब्त नहीं बोलोगे तो गूंगा बना के भेज़ेगा भगवान अगरेजना में बोली ही नहीं पाओगे सेवा कर लो दुबारा अज मौका नहीं मिलेगा हलके में मत लो यह मनुस्य के तन को बहुत पच्चता होगी जब तुमारी मरत क्यों निकटाएगी तब मेरी बातें तुम्हें याद आएंगी कि कहा था किसी ने हमने ध्यान नहीं दिया हम याद दिला रहे हैं भगवान ने हमें याद दिलाने के लिए भेजा है कि जो लोग अपने कर्म से रास्ता भटक चुके हैं जाओ बिटा उन्हें रास्ते पे लगा कर आऊ सायद हमें विधाता ने आपको सही मार्ग दिखाने बेजा है और फिर भी तुम ना आए रास्ते पर तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं इसलिए जब आप अपने माबाप की सेवा नहीं करते तो फिर इस दास अनिरुद्ध को संकल्प लेना पड़ा आप शुक्रवार का ब्रत करते हैं आप एकादसी का ब्रत करते हैं हमने भी एक ब्रत किया है कि जब तक सांस रहेगी तब तक अपने बूढ़ी माओं की सेवा करते रहेंगे सेवा करते रहेंगे अपने माओं की उनको हसी खुसी जो बन पड़ेगा देते रहेंगे और हमें देना क्या है देने वाले विहारी जी हमें तो निमित बनाया है तो हम निमित बनके काम कर रहें अरे हम किसी के पाउं दबा देते हैं तो क्या हमारा बजन कम होता है नहीं हमें भगवान ने योग बनाया है कि तुम रोटी खिलाओ तो हम खिला देते हैं तो क्या होता है क्या घड़ जाएगा हमारा इसलिए जो हो रहा है बिहारी जी कर रहे है आप अपने आपको करता ना समझें और बस सेवा में लग जाएं किसी की ना करें तो कम से कम माबाप की तो कर लें माबाप की सेवा इस्वर की सेवा से कम नहीं होती भगवान की पूजा मत करना जब तुम मर के भगवान के घर जाओगी तो भगवान की शकल वैसी ही होगी जैसे तुमारी मा की सूरत है भगवान और मा दो नहीं एक है पर्याइवाची है भगवान को या भगवान कह दो या मा कह दो पर्याइवाची है कि ही को पर्यायवाची दो कहते हैं जैसे कुस्प को कुस्प भी कहते हैं फूल भी कहते हैं सुमन भी कहते हैं पर्यायवाची है उसी प्रकार भगवान को भगवान भी कहते हैं और मां भी कहते हैं मां को मां भी कहते हैं और भगवान भी कहते हैं मां की सूरत वैसी ही है जैसे भगवान की कभी तुमें मिलेंगे तो भगवान वैसे ही दिखेंगे जैसे तुमारी जाकी रही भावना जैसे प्रभु मूरत देखी तिन तैसी भगवान की सूरत वैसी ही है जैसे तुमारी मा की सूरत है और मा मैं तुमने भगवान को नहीं देखा तो मर के जब जाओगे तो तुमारे सामने भगवान नहीं मा ही बैठी होगी भगवान ही बैठा होगा मा की सूरत में और हिसाब तुमसे तुमारी मा लेगी बेटा तुमने मेरे साथ क्या किया था अब बताओ तुमारे साथ क्या किया जाए फिर कर्मों का दंड भोगना पड़ता है और बाद में फिर रोना भी पड़ता है कि क्यों गलत किया क्यों नहीं कि मा मरती है तो लोग रोते हैं मा मर गई मर गई अरे जब तक जिन्दा है तब तक उसका प्यार उसका आशरवाद ले लो मरना तो सबको ही है जिंदा है, तो सम्मान कर लो, आदर कर लो मा का, जब आप नहीं करते तो इस सदासन, रुद्ध को माओं की सेवा, देखिए, ये माओं हमारी जो है ना हमारे पास रहती है, रोज हमें भर-भर के आशरवाद देती है, और हमें माओं को वैसे ही प्यार करते हैं, जैसे एक बेटा अपनी माँ से प्यार करता प्रिभक्तो आप भी अपनी माँ से बहुत प्यार कीजिए आप भी अपनी माँ से बहुत आश्रवाद लीजिए माँ की दुआइं लीजिए पैसे तो खर्च हो जाएंगे पर माँ की दुआ खर्च नहीं होती वो बुरी वक्त में काम आती है इसलिए मा का आशरवाद ले लिजीएगा मा जैसी सिर्व मा होती है बस इसलिए आप सभी से निवेदन करता हूँ कम से कम एक मा का आप सहारा बन जाईएगा चलो आप अपने घर पे माबाप की सेवा करते हैं ठीक है पर जो बच्चे नहीं करते वो मा मेरे पास है उन माव की सेवा के लिए आप अपने हाथ बढ़ा सकते हैं कम से कम एक मा को 21,000 रुपे का सहयोग करके किसी एक मा को जीवन भर रोटी की विवस्था देखिए रहने को छाया च्छत चाहिए खाने को रोटी पहने को कपड़े और दवाई चाहिए एक व्यक्ति को चार चीज़ें चाहिए खाने को रोटी पहने को कपड़ा रहने को छाया और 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 डॉक्टर दवाई और ये चारों चीज ठाकुर जी की कृपा से इस दासन रुद्ध ने अपने इमाओं के चरणों में समर्पित कर दिया हमा चारों चीज आपके लिए हैं सब कुछ यहां आप घर की तरह रहो और माँ रहती हैं घर की तरह बस आप से प्रार्चना करता हूँ कि आप सभी भी अपनी अपने इमाओं की सेवा करो आप हमें यहां के लिए सहयोग भेज़ें या ना भेज़ें आपके पास है तो भेज दीजिएगा नहीं है तो मत भेज़िएगा पर प्रार्चना हाँ जोड़के है कि अपने अपने माबाप की खूब सेवा कीजिएगा यही सबसे बड़ा पुन्य है सधरा का सधरती का बस कुश भक्तों ने अपने हाथ बढ़ाए है सहयोग के लिए माओं की सेवा के लिए यहां अन्यचेट्र चलता है रोज भूजन करते हैं लोग और मेरी बूड़ी बूड़ी माएं भी जाकर अन्यचेट्र में खड़ी होती है वो भी अपने हाथ से रोटी का दान करती है तो जब रोटी का दान करती है तो उनके खाते में भी पुन्य जमा हो जाता है माएं पुन्य भी करती हैं हाँ तो आप लोग सहयोग करते हैं तो यहां अन्यचेट्र चलता है कर सकते हैं आके यदि मेरी कोई बात पर यकीन नहीं है तो आप आवें और अपनी आखों से दर्शन करें कुछ बगतों ने अपने नाम लिखवाए हैं से सहयोग में अपना योगदान पहुँचाया है आपको लगे तो आप भी पहुँचाईएगा और नहीं है धनवान नही ये संकल पिलेंगे तो भगवान आपको खूब धनवान बनाएंगे और हम तो कहते हैं भगवान आपको खूब धनवान बनाए ठाकि आप अपने धन से धर्म करते रहें बोलिये भक्त वत्सल भगवान की जय सीदा थे बड़ी ही सुन्दर पावन पवित्र कथा का शबटपान कर रहे थे आप सबी लोग किसी रचनाकार में बड़ी ही अच्छी सुन्दर रचना लिखी है उसकी दो लाइने हैं कि जंगल जंगल ढूंड रहा है म्रग अपनी ही कस्तूरी को कितना मुश्किल है तै करना खुद से खुद की दूरी वो सुगंदी उसकी नाभी में ही है म्रग की लेकिन वो ढूंड रहा है पूरे जंगल भर में ठीक वैसे ही भगवान तो हमारे सामने है, माता-पिता के रूप में, और हम डूढ रहे हैं पूरी दुनिया में, तो हमें पूरी दुनिया में डूढने की जरूरत नहीं है, वो माता-पिता भगवान के रूप में ही हमारे घर में विराजमान है, हमारे ही सामने विराजमान ह पिर भी कुछ लोग कलिकाल के प्रभाव से अपने माता पिटा को घर से बाहर धकेल देते हैं, निकाल देते हैं, बड़ी ही पीडा होती है ये बात कहने में, आप सब तक पहुचाने में, क्योंकि हो सकता है ये बात सुनकर जैसे हमारा हिरदय पिगल जाता है, पूझ्यो मरा महापुर्षों ने अपने सहयों के हाथ आके बढ़ाए हैं, उन माओ की सेबा के लिए, उस ब्रदाश्रम की सेबा के लिए, उस गव साला की सेबा के लिए, गव माता की सेबा के लिए, जिनको आपके सहारे की आवशकता है, एक बार जोड़दार तालिया सभी दानवीर मह पुर्शों के लिए आईए अविवादन के साथ में उनके नाम की उद्गोषणा सुनते हैं मांगे राम जी प्रजापती जी आप दवाईयां लेके आए हैं साथी आप गौ सेबा भी कर रहे हैं दिली से यहां पदारी हैं आपके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद साथी हमे 11,000 रुपे सीला भाई जी आदब आप खतोरा से पुरी से समर्पित कर रहे हैं आपके लिए भी बहुत-बहुत धन्यवाद गोदाबरी दीवी जी पोत्र चंद्र भूसन जी चोधरी आपको केश्वर स्थान दरवंगा बिहार से हैं आप 2500 रुपे समर्पित कर रहे हैं से कोशल्या दीवी जी मुरारी लाल जी गोयल मुंबई से आप एक मा को गोद ले रहे हैं इनके लिए एक बार जोरदार तालियां जिन्होंने आज के इस दिवस्त पर एक मा को सहारा दिया है धरम पोत्र बने हैं आप यहां उपसित हैं तो मैं चाहूंगा बंच पर आएं सा हजार रोपे दीपा गर्ग जी साहिवाबाद तरप्रदे से समर्पित कर रही हैं राज जी कोहली विकासपुरी दिली से 1100 रोपे पूनम जी कोहली आप विकासपुरी दिली से विसे सहयोग पृदान कर रही हैं आपके लिए धन्यवाद सुनील एबं देव सिंग जी आपके लिए भी धन्यवाद 11000 रुपँ आका सिंग जी रावत आप सुरीगया शरी स्री शूर्ण्य भाद सिंग जी रावद आणड़े चितर की शेवा के लिए समर्पित कर रही हैं साथी मांगे राम जी प्रजापती आप भोगल दिली से समर्पित कर रहे हैं विशेश सहयोग और इसी शंकला में श्रीमती सुसीला दिवी जी आप शिकंद्रा आगरा से 11,000 रुपे आन्य छेतर की शेवा के लिए अन्य दान कर रहे हैं आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ओम बती जी मोधी नेगर उत्तर प्रदेश से 200 रुपे समर्पित कर रहे हैं आपके लिए भी धन्यवाद कौसल किसोर जी निराला रांची से आप 1100 रुपे 1100 रुपे ममता जी द्वार का दिली से सैल सैट जी मुंबई से समर्पित कर रहे हैं 21,000 रुपे किसी एक मा का साहरा बनने के लिए साथी अन्य सेवा प्रकलपों से जोड़ने के लिए पर्सरामद चिताउड गड़ राजिस्थान से 1700 रुपे 1100 रुपे रामरतन जी भाती आप राम प्रसाद जी भाती भी विरादगर से कभीता राम T Extani आप गौालिएर से मध्य प्रदेस से 1100 रुपे संपत देवी जी आब अजिरंग लाध जी एहंदाबाद से 200 रुपे लीलावती जी हर्याणा से 200 रुपे समर्वित कर रहे हैं तुरुप भवन वाशने जी आप बेवी वाशने जी अलीगड़ उत्र प्रदेश से क्यामन सो रुपे समर्वित कर रहे हैं आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद इसी संकला में अस्तुना दीवी जी कुषवा आप भोपाल मद्यप्रदेश से रेखा कुमारी जी बिहार से 1001 रुपे लतावर्मा गड़ेस वर्मा आप बिलाशपोर 36 गड़ से 1100 रुपे 10501 रुपे उसा दीवी जी आप प्रियागराज उत्तर प्रदेश से समर्वित कर रहे हैं और चेतर की सेवा के लिए नागेंदर गुपता जी ग्वालियर से 200 रुपे 1100 रुपे प्रेम आधार सेनी दिली से अमिता तीवारी प्रमोत तीवारी संजली तीवारी लखन उत्तर प्रदेश से स्वरगिये कैलास साल जी मुनी दीव जी आप मदेपुरा बिहार से 16000 रुपे समर्वित कर रहे हैं राम केवल गुपता आप गॉंडा से 500 रुपे निर्मल ओरी जी चंदीगर से आप 200 रुपे समर्वित कर रहे हैं पचीस सो एक रुपे उसा सर्माजी आप मेरत उत्तर परदेश से कमला सर्माजी मागेराम तर्माजी आप हैसार हरियाना से 1100 रुपे समर्वित कर रहे हैं इशी शंकला में स्विशुपाल सिंग जी आप मतुरा से क्यामन सो रुपे, सुनिता दीवी जी पंचकुला से ग्यारे सो रुपे, बनवाली लाल जी कटारिया, कुणा जी कटारिया आप एक्की सो रुपे समर्वित करें हैं, स्वर्गी भरत जी देवांगन आप दुलारी से 1100 रुपे, इंद्रा जैनाराणजी ललेत पूर उत्रप्रदेश से बढ़जेश कुमार जी पतना बिहार से 1111 रुपे समर्वित करें हैं, गयारे सुर्वेज रामरानी वर्मा आप लगण उतरप्रदेश से 5000 वुद्रां तर्मा दिली से मौन्टू, महता, आप सौनीवद हरियाना से ज्यारे सोर रपए समरभित कर रूपे और 35,000 रूपे, भगवान, मिस्त्रा, आप हजारी बाग, धारकम सोर रूपित कर रहे हैं एक मा का सहरा बन रहे हैं साथी आप अनिश्केत्र की शेवा के लिए गौँ शेवा के लिए समर्फित कर रहे हैं खुस्बु कासी आप जवलपुर से 1111 रुपे 1100 रुपे स्वेता आप राइपूर 36 गर से समर्फित कर रहे हैं लेलन राणी उत्रप्रदेश से 2000 रुपे 1101 रुपे हरसी जी पांडे आप गुजराज से समर्फित कर रहे हैं 2000 रुपे गुलाबबाय जी बिलवाड राजिस्थान से समर्फित कर रहे हैं 1100 रुपे प्रमोध मदुकर पाठक आप उल्डाना माराष्ट से साथी गुप्तदान गौमाता की सेबा के लिए गुड़गाओं से समर्फित कर रहे हैं 25.000 रुपे आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथी अमरतलाल जी कोटा राजिस्थान से 1100 रुपे 21.00 रुपे जसुदा जी मालविये ललिता जी मालविये 1100 रुपे 1100 रुपे दुरगा मालविया जी राजेंदर जी समर्फित कर रहे हैं सुसमा देवी आप परमानन सिंग जी आप बिहार से 1100 रुपे 1000 रुपे 27.00 जोलपु राजिस्थान से समर्फित कर रहे हैं दमियंती जी मिस्त्रा धारकंड से 11000 रुपे अनिशेतर की शेवा के लिए बसला दीवी जी बलबन सिंग जी आप गंगा नेगर रजी सान से 1100 रुपे उसारानी जी आप कस्तूरी लाल जी अमरसर पंजाब से 2100 रुपे ग्यारे सो रुपे विद्या जी शत्यवान जी मुम रुपे सर्गीज सतीष गेंदलाल जी चौरसिया आप अकोला से 500 रुपे समर्पित करें हैं रीता सौनीपत हर्याना से 1100 रुपे स्वर्गिये यस्पाल जी के नाम से उसा जी लक्षमी नगर दिली से समर्पित कर रही हैं 2100 रुपे अमराद देवी जी आप उत्तम नगर से 1100 रुपे रामा सिंग जी गाजियावाद से 1100 रुपे 1100 रुपे दीपती सराप उडिशा से सरुषवती देवी जी आप नागोर से 1100 रुपे पंद्रे हजार रुपे गायतरी जी आप हर गोविन्द जी नागपुर से समर्पित कर रहे हैं श्री मानक्चन्द जी जए पूरे से गाराइस एक हजारों परेशाथ 1,1960 रोपे से समरपित करें हैं न नौ फजार रर्था कमलासरमा बरी उत्तर प्रदेस से च्राइस किया मान्गर जी सिंगल आप उत्र प्रदेस से 5000 बिगरे हैं 6 विमला दीवी जी ओमा संकर जी राजीpen से से 50,000 रोप समरुथ और इसी शंक्रवा में Vikoaz चुमाज जी एक माँ को गोद यहरे हैे किसी जार रोपी आप समरुथित करें हैं इसी शंक्ला में समार्वाध कर रहे हैं बनसा अग्रबाल मुरदाबाथ से शजारत है गार समर्पित कर रहे हैं कौसल कि सोर निराला आप रांची जारखंड से 1100 रुपे प्रमला अग्रवाल जी आप गड़गाउं से 2100 रुपे पावन कुमार जी सोनी मुनिवाय जी सोनी आप बेमेत्रा चतिश गर से त्रेपन हाजार रुपे समर्पित कर रहे हैं आपके लिए भी बहुत बहुत दन्यवाद इसी शंकला में 1100 रुपे सुर्गिये बांकी भीहर जीतर पार्टी के नाम से कम्रादीवी जी पलिया उत्रप्रदेश से समर्पित कर रही हैं और 1100 रुपे लक्षमी नामदेश जी महाराश शे 11 रुपे राम चिंग जी राजपुरोध जी आप पाली राजिस्तान से समर्पित कर रहे हैं 12,000 रुपे रंजु बाला जी आप दास काटेक्ट से समर्पित कर रहे हैं बलवंद सिंग जी आरयस पुरा जम्मू से 32 रुपे एक हजाल एक चो एक रुपे ऎक पर भाए हैं सुसिल कुमार जी ऑप अलीपुर द्वार से 151 रुफी शाती 轉प यजंतरपल भरेली से 1111 रुपे सुमन पाठक जी लुग्याना पंजाब से 2100 रुपे जादा प्रवाकर जी आप रामेशोर कालेनी से 2100 रुपे देकर एक मांखा सहारा बन रहे हैं और इसी संक्ला में 1000 रुपे गीता दीवी जी रांची से श्याम भियारी सिंची चतिस गड़ से 1100 रुपे 1100 रुपे हीरा मणी प्रधान जी 1100 रुपे आप देभी गाजीपुर से 1100 रुपे शांती दीवी जी उतर प्रदेश से समर्फित कर रहे हैं और पुस्पलता चुहान मद्प्रदेश से 1101 रुपे 1100 रुपे नीलम जी सर्मा नीलम बाला पंजाब से समर्फित कर रहे हैं से 10宮 कbrar ना से समर्फित कर रहे हैं एक्या मनत्रों बृकार करिद कर कर रहे हैं empower तिलकप्रसाद कर चीवव 1901 करहें यह समर्फित कर रहे हैं गर्यसाद से युद्धेविश रॉर आप भिवानी हर्याणा से 1100 रुपे, राज बहादुर उत्र प्रदेश से 200 रुपे समर्पित करें हैं, सुनील कुमार जी कुप्ता आप नई दिली से 1100 रुपे, 1101 रुपे, भव्या ग्रवाल जी आप बाडमी राजिस्थान से, इंद्रावती जी हर्याणा से 1100 रुपे स और पिंकी सर्मा आप राम प्रकाजी दिली से 1100 रुपे समर्पित करें हैं, 1100 रुपे तरलोक चंजी नागोर राजिस्थान से समर्पित करें हैं, 11000 रुपे अन्य छेत्र की सेवा के लिए, स्रीमान पहला सिंग जी ठाकोर आप देव कुमारी जी सागरमाद प्रदेश से साथी सुजीत कुमार जी बिहार से 1100 रुपे, बनवारी जमसादपूर जारकंड से 1100 रुपे, 1100 रुपे राजमती देवी जी आप जमसादपूर जारकंड से, मालती जी आप अजिमेर से 1100 रुपे, 1100 रुपे समर्पित करें हैं, सर्वानी देवी जी आप बिलासपूर हिमाचर प्रदेश से एक हजार रुपे केकती बाई जी साहू आप चतीस गड़ से समर्फित कर रहे हैं साथी 1101 रुपे सुक्राम सिंग जी कशब आप मेनपूरी मेनपूरी उत्रप्रदेश से डोरीला सोनी आप मालती देवी जी कुरबा चतीस गड़ से 1100 रुपे 1100 रुपे प्रकास कुमार जी कोटली से प्रमोती जी मुझपन नगर बिहार से 1100 रुपे 1100 रुपे अजे कुमार जहां आप गुडिया दीवी जहां लुद्याना पंजाब से समर्फित कर रहे हैं आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद धरम चं जी जलगाउ से 1100 रुपे क्यामन 400 रुपे कमला रामचंद्र जी आप महराष्ट से समर्फित कर रहे हैं 2000 रुपे सुधरी दीवी जी जालाउं से 25 रुपे वाल्मी की शिंह जी आप बेगु सराई बिहार से समर्फित करें मदन मोहन जी हर्याना से 1100 रुपे टेर 1001 कुलवंत रही जी पंजाब से 1100 रुपे, 1100 रुपे मंगल मंधल जी समर्फित कर रहे हैं अनीता केवट जी आदमपूर भोपाल से आप 1100 रुपे, सचिन रेना जी मोहाली पंजाब से 1100 रुपे 1100 रुपे कांता सर्मा रोहनी दिली से 1100 रुपे शुरुती मोर परवत आप मोर आनंद गोजराई से समरफित करें हैं 1100 रुपे सचिन जी धनबाद से सार्दा दीवी जित्ता उड़गर से 1100 रुपे आसा दीवी जी धारकंड से 1100 रुपे संदिहा देवांगन जी 21000 रुपे समरफित करते हो है किसी एक मा का साहरा बन रहे हैं साथी इसी स्टंकला में रामबाई जी देवांगन आप 1100 रुपे जगरूप सिंग जी स्वर्गिये मीना दीवी जी कानपुर्टर प्रदेश से 2000 रुपे दीप्ती सराप उडिशा से 1100 रुपे 1100 रुपे सागर जी कनवार आप पाली राजिस्टान से गीतावाई जी जैवुर राजिस्टान से 2100 रुपे वालमी की सिंग जी आप बेगुसरा बिहार से 2500 रुपे समरफित करें हैं गुप्तदान एहमदाबाद से हमें प्राप्त हुआ हैं और शी शंकला में अनिता जी पाठकर जहासी से आप 1100 रुपे एक हजार एक रुपे विभाद देवी जी सुपॉल से मुकेश जी ममता अगरवाल आप 1100 रुपे विजे पभीता अगरवाल 1100 रुपे साथी 1100 रुपे निर्मला साहु आप रायपोर 36 गड़ से हैं साथी 1500 रुपे प्रतिभा धनुकार जी अकोला से समर्फित कर रहे हैं मंगल जी दिली से विशिश सयोग पतान कर रहे हैं अभजीत कुमार साहु आप विलासपुर से 1100 रुपे हैं सुरेश चंदी जी विशन चंदी जी आप मतुरा से 2100 रुपे समर्फित कर रहे हैं गिरदारी लाल जी आप सीकर राजिस्तान से 4301 रुपे समर्फित कर रहे हैं सरगी अमरदाजी लक्षमरदाजी आप महराशी से 1100 रुपे संपत कनवार आप पाली राजिस्तान से 1100 रुपे समर्वित कर रहे हैं स्रीमान तरलोक नाजी सर्मा आप पठान कोट पंजाब से 1100 रुपे समर्वित कर रहे हैं साधी रादा जी उडिशाज से 1100 रुपे समर्वित कर रही हैं एक हजार एक रुपे मोहन राम जी आरे आप फरीदावाद हरियना से समर्भित कर रहे हैं खजरी देवी जी रोहनी दिली से एक किस्टो रुपे एक हजार रुपे भगत राम जी जैसवाल आप राइगर चतिसगर से साधी 11 रुपे बंसा जी अगरबाल आप मुगदाबाद से 11 रुपे इंद्रा जी घंश्याम जी आप थाने से कमलेश्वरी साहू आप चंद्र भूशन साहू दंतरी चतिसगर से 11 रुपे समर्भित कर रहे हैं कल्यान से बरन सिंग जी आप उमर गाउं प्रदेश से 1100 रुपे समर्भित कर रही हैं और साथ ही हमें राम प्रकास बर्मा मुंबई से 11000 रुपे अन्य शित्र की शेवा के लिए समर्भित कर रहे हैं इसे शंकला में प्रियंका गुपता आप संगम बिहार दिली से ग्यारे सो रुपे छे हजार रुपे धरम भाई जी समर्फित कर रही हैं ग्यारे सो एक रुपे रवी कांद जी गुपता समर्फित कर रहे हैं सुरती जी उडिशा से ग्यारे सो ग्यारे सो रुपे कैला सर्मा आप सतना से ग्यारे सो रु 1100 रुपे केशब जी चौरसिया आप घंस्याम जी मदप्रदेश से समर्पित कर रहे हैं संतोष कुमार दुर्ग 36 गड़ से 1100 रुपे 1101 रुपे अभिनास कुमार जी जहां आप दरबंगा से बीकी जी पीकाने राजिस्थान से 1100 रुपे 1100 रुपे फूल कुमारी देवी आप बेगु सराय से हरसित राणा आप रामपुर अमरोहा से 1100 रुपे 1100 रुपे मुनी देवी जी आप बलिया तो प्रदेश से समर्पित कर रहे हैं सूरजी हर्याना से 1100 रुपे और शाती बुपेंद्र कुमार जी साहु आप 36 गड़ से 1100 रुपे बसला बलवंद सिंग जी आप भाटी राजी स्थान से 1100 रुपे नूर्ती देवी जी आप अजमेर राजी स्थान से 1100 रुपे 1101 रुपे स्वेता देवी जी आप बिहार से समर्फित कर रही है 11 il liber C आ पड़ना जी समर्फित करें हैं दुलारी शिंग जी वारानशीस समर्फित कर रहे हैं 11 रुपे और 1101 esok कृषण देवी जी हर्याना से 111 रादा देवी जी जोवार आप अम्रस्र बंजाब से राजेश कुमार जी नोट अउत्पडेश से 11 बढ़िज सों रूपह समर्फित कर रहे हैं लवली कुमारी जी आप लखी श्राइं-बिहार से 21 रूपह समर्फित करते होएं जी एक मां का आप सहारा बने हैं आसा रानी जी सत्पाल जी लोध्याना से आप ग्यारेश रूपह किस रूपह कृष्चिना माया देवी जी आप 9 आप सागरमद्राद से माधभर सेवस्याऊर्थट चूल से 11 उपे एक हजार रोपे बादाम भाय जी समरफित करें एक कीश में क्या पूर किरilla नियूंजən के पूले से कमले स्व्हीत स्वाने हैं आप इंदौर मदप्रदेस से जितिन जी मंडलोई आप खरगोन से 1,101 रूपे, 1,101 रूपे मितला साहु आप छतीजगर से 1,101 रूपे, संकर लाल जी साहु आप कांकियर से समर्बित करें हैं, छाया मिस्रा जबलपुर से 1,50 रूपे, असोग जी प्रदान ओडिशा से 1,100 र में हमें माया देवी जी आप श्री वास्तव समर्बित करें 21,000 रूपे, साथी आप किसी एक मा का सहरा बन रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, साथी माया देवी जी श्री वास्तव आप 11,000 रूपे समर्बित करें हैं, बस गाउन डिस्टिक्ट जतिया से, आपके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद और साथी आप विश्य सहयोग पुर्दान कर रहे हैं माया देवे जी श्री बास्ताफ जी आप बरगाउंट रिष्टक दतिया से आपके लिए बहुत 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 बंदन साथी गीता बैं जी पुर्शतम बाई जी पितारिया आ बरीली से 1100 रुपे 1101 रुपे मनोजी जोगमती जैस्वा लाग लखनुव से श्रीमती आशा सुरेज जी पाडल कर आप औरंगाबाद से 1100 रुपे समर्पित कर रहे हैं रमेश कुमार जी सरोजबाला जी अम्माला से विशे सहयोग पुर्दान कर रही हैं विद्या देवी जी आप हमीरपुर एमाचर प्रदे से 1000 रुपे 1100 रुपे श्रीमती मुनेश देवी जी समर्पित कर रही हैं हस्तल से गड़े संकर जी दुएदी तरवेदी आप गंगापुर से राजिस्थान से समर्पित करें 2000 रुपे 21 रुपे नर्मदा देवी जी समर्पित कर रही हैं गंगापुर राजिस्थान से सब्सक्राइब कर रहे हैं श्रीमती चंद्रकला जी जांगेड आप अज में राजिस्तान से 21 रुपे समर्फित कर रहे हैं और शीशंकला में साथी एक हजार रुपे दिशोल की चिकतसाल है के माध्यम से चिकतसा सेवा में चल रहे हैं उसके लिए समर्फित कर रहे हैं श्रीमती शाष्टा देविजी दरमपतिकी पेड़ी गुप्ता आपके लिए बहुत बहुत धन्याबाद शाम चुन्दर जी धवन आप एक ब्रत म माता को गोद लेने के लिए साथी चिकत्सा सेवा में सहयोग करने के लिए 31,000 रुपे समर्फित कर रहे हैं आपके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद शी हल्दार जी कलर आप उडिशा से सेवा के लिए समर्फित कर रहे हैं लखी श्राय बिहार से आपके लिए भी धन्यवाद 21 रुपे असोग जी सुस्मा मयूर जी महाजन आप चंदीगड से समर्फित कर रहे हैं अन्यपूना दीवी जी धरमपत्नी सुर्गी है वशिष्ट मिस्त्रा जी बिहार से 1100 रुपे सम और सुनेर कुमार जी गुपता आप नईदिली से 1000 रुपे सिमत ही ऊमा florin दडवे आप नईदिली से 200 रुपे प्रकासी दीवी जी नॉटा से आप 1100 रुपे समर्फित कर रहे हैं शिमत दर्षना दीवी झीग 2100 रुपे स समर्पित कर रहे हैं जीने लोग आपके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद 21,000 रुपे देकर एक मा का सहारा बन रहे हैं हिसार हर्याणा से चबली जी यादव आपके लिए धन्यवाद साथी 1101 रुपे मनीशा जी गर्ग आप डौली जी सामली उत्तर प्रदेश से कांता सर्मा जी आप रोहनी दिली से 1100 रुपे रेखा जी कश्यब जी आप होसंगाबाद मतवर्दे से 1100 रुपे साथी 1100 रुपे मीना जी गुपता यसपाल जी गुपता आप खणना पंजाब से समर्पित कर रहे हैं और सी मनोर्मा जी सेटिया आप चिंदवाडा से समर्पित कर रही हैं 26 रुपे शीमती उनुमिला जी अग्रबाल आप सी विजय कुमार जी अग्रबाल उत्राखंड से शीमती राजराणी सर्मा आप सोल गिए ओम् प्रका जी सर्मा सोल गिए राम प्यारी सी सर्मा के नाम से राजराणी जी समर्फित कर रही है 1100 रूपे और प्रुसाल जी। majh क्टा 1,000 रूपे 1100 रूपे ऐनशेल क्शेवा की लिए मोहिनी रभी कुपता जी। नहीं दिल्नी से समर्फित कर रही है। creation रूपे अब भीक मलियाज जी। कर रहे हैं और रॉक्सी रहना जी आप नहीं दिली से अन्य चेत्र की सेबा के लिए 200 रुपे और ब्रत्माताओं की सेबा के लिए 11000 रुपे समर्पित कर रहे हैं आपके लिए भी बहुत-बहुत धन्यवाद इसी शंकला में श्री मती सुस्मा सर्मा आप बंदी नगर जंबू से समर्पित कर रहे हैं 1100 रुपे श्री मती अरुणा वर्मा धरपतनी श्री सुन्दर लाल जी वर्मा आप रोहिनी दिली से रोहानी जंबू से समर्पित कर रहे हैं श्यमती उन्मलादैवी जी आप साजी राम जी भिहार से 1100 रुपे 1111 रुपे श्री अजाय फृताब शिम जी आप एटा उत्रबृत देश से समर्वित करें हैं श्री पवण कुमार जी सौणी जी आप साजावीमेतरा 36 गढ़ से एक मा का सहारा बने के लिए 21,000 रुपे समर्वित कर रहे हैं, आपके लिए बहुत बहुत धन्यवार। साथी एक मा का सहारा बने के लिए शिमती मुन्नी बाई जी सोनी जी आप साजा भीमितरा से 21,000 रुपे समर्वित कर रहे हैं और आने चेतर की सेवा के लिए स्रीमान पवन कुमार सोनी पतनी शीमती मुन्नी भाई जी सोनी आप 11,000 रुपे आने चेतर की सेवा के लिए समर्भित कर रहे हैं श्री अशोब कुमार जी आप जम्मू कस्मीर से अन्ने चेत्र की शेभा के लिए 500 रुपे उसा गुपता जी आप रियागराच से 300 रुपे समर्पित कर रहे हैं साथी कहलाच दोवे जी आप इलावाद से 2100 रुपे प्रिया इसमरता दर्जी आप बलांगीर उडी जास से 1100 रुपे समर्फित कर रहे हैं एक हजारे रुपए हमें सुधागुपता जी समर्पित कर रहे हैं घौ सेबा के लिए और साथी व्रत्दा स्प्राइब के लिए 11 रूपई समर्पड कर रहे हैं वैसाली घाजियावाद से कांता सिंग जी आप हर्यानास से कुर्ट शेतर से 21ीज़ रूपड करें हैं ताकि आप भी एक मा का सहारा बन सकें और आज आपका ये भाव आपने प्रकट किया और आपने एक मा को गोदलिया है आपके लिए बहुत बहुत दन्यमाद साथी बाला दीवी जी आप हर्याना से कुर्ट छेतर से की स्टूर पर समर्पित कर रही हैं काची राम जी मिना आप हीरा भाई जी मिना 11 पर समर्पित कर रहे हैं साथी जितने भी धानभी माहापुर्षों ने अपने सहयोग के हाथ आके और था किसी परकार का सहयोग प्रदार्शुम की सेबा के लिए ऑन्ये smart कि favors कि लिए इस पावन मच से से बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत साधुवाद, साधी जितने भी बक्तगण यहां उपस्तिते हैं, और जो TV चनल के माध्यम से आज की पावन कता से जोड़े हैं, सभी से एक बार पुने हैं, यह निवेदन करना चाहूंगा, आप भी एक बार अपने मन में साम रंदावन से जुड़ जाएं, पूचे मराशी के उन पावन प्रकल्बों से जुड़ जाएं, जहां वास्तब में आपको सेवा देखने को भी मिलेगी, और सेवा करने को भी मिलेगी, आइए चलते हैं, पावन कता की और एक बार पुने, दोनों हाथ उठाकर बड़े ह से बोलेंगे, राध है, राध है, आईए सबी नभी मिलेगी, बोल्य भक्त वत्सल भगवान की जे, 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 श्री राध है, सर्व प्रथम आज कछा में गुरू जन पधारे हैं और आप श्री चरणों का दरसन करने का स्वाभाग मिला है, गुरू जनों के चरणों में दा सनुरुध का बारंबार, कोटी-कोटी प्रणाव, प्रहलाद जी महराज ने अपने पिता से कहा, पिता जी, या तो भगवान की कठाओं को श्रवन करना सुरू कर दीजिए, या तो कीर्तन करना सुरू कर दीजिए, या श्मरन करना सुरू कीजिए या चर्णों की सेवपाद सेवनम या तो वर्चनम वंदनम दास्यम सख्य आत्मने वेदनम अड़्धात समर्पन सख्यमात्मने वेदनम ये नवधा भक्ति भगवान श्री राम ने माता सबरी से कही प्रचम भगति संतन कर संगा, दूसर रति मम कथा कर संगा, गुरुपद पंकज सेवा, तीसर भगति अमान और यहां प्रहलाद जी ने अपने पूजी पिता जी से कहा भागवान की भक्ती किसी भी प्रकार से बस आ जाए और भक्ती का दूसरा नाम है प्रेम प्रेम हो जाए भागवान के चरणों में हिरन ने कश्यपु ने तो प्रहलाद को बड़ी डांट लगाई क्या पढ़ लिया तुझी क्या पढ़ने भेजा था शंडा मर्ग फिर लेकर चले गए एक अवशर और दिया जाए आज गुरु कुल खाली था प्रहलाद के बच्चों ने अर्थाद विद्यार्थियों ने प्रश्न किया प्रहलाद आपने कौन सी सिक्षा प्राप्ट कर ली जो आप हम से अच्छी बातें करते हैं और भगवान की इतने करीब हैं तब प्रहलाद जी ने उन्हें भी कहा बच्चों जो मैं रास्ता अपनाया हूं वही कल्यान का साधन है तुम भी संसार से हटकर भगवान में मन लगाओ प्रहलाद जी ने बच्चों को कहा काउमार वाचरेत प्राग्यो धर्मान भागवता निहां जुर लभं मानुशं जन्मां तददब्या धुब्यमर्थिदम प्रहलाद जी ने कहा देखो भगवान की भक्ती बुढ़ापे से नहीं काउमार आचरेत प्राग्यो भक्ती का आचरन काउमार वस्था से अर्थात लड़क्पन से प्रारम कर देना चाहिए भगवान के प्रती श्रद्धा विश्वास लड़क्पन जवानी से स्टार्ट हो जाए और प्रहलाद जी ने अपने बच्चों को उपदेश किया और जिब भी उपदेश कर रहे थे तब ही उनके गुरु जन आये प्रहलाद जी कीरतन करने लगे गुरु जन आये उन्हों ने भी प्रहलाद जी को संद जन कहते हैं सपर्श किया तो वो भी कीरतन करने लगे तब हिरण ने कश्यपूवंत में वहां पहुंचे पर ये बात तो राज्य महल की है तो जब प्रहलाद जी तीसरी बार पढ़कर घर गए तो पिता ने पूछा कि तेरा भगवान जिसकी तो इतनी भगती करता है बोल कहा है तब प्रहलाद जी ने कहा पिता जी नके विलम में भवतश चराजन सवई बलम बलिनाम चाप अरे से अरे जिसके बल से आप बोल रहे हैं वो बल किसका है सवई बलम बलिनाम चाप सब के बल कौन है निर बल के बल राम सुनेरी मैंने नि ये शलोकों कारतु सूर्दाज्जी करते हैं निर्वल के वलराव, अरे भगवान ही सब के बल है, परहलाद जी कहते हैं कहा नहीं है ये तो बताओ, फेरन ने-कश्वपु बोला क्या से खंबे पर है, हां, अच्वाइक प्रश्ने खड़ा हुआ, कि हेरन-कश्वपु ने खं लंबा ही क्यों तोड़ा, दीबार भी तोड़ के देख सकता था, कैसे दीवार में भगवान है? क्योंकि खंबा का एक आकार था, गोल सा, लंबा, और पासान का था, पत्थर का खंबा था, तो प्रहलाद जी से पूछा क्या इस खंबे पर हैं? प्रहलाद जी ने कह दिया हां और जब खंबे पर प्रहार की अहरन कशप ने तो खंबा तूटा और खंबा तूटा तो नरसिंग भगवान प्रगट भए अब प्रशन ये खड़ा हुआ कि तब खंबा तूटा था तो नरसिंग भगवान प्रगट भए आज भी बहुत सारे खंबे टूटते हैं, भगवान क्यों नहीं प्रगट होते? क्या भगवान उसी खंबे में थे? कहां थे भगवान? अरे भाई, भगवान खंबे में नहीं थे, लोग कहते हैं भगवान खंबे से प्रगट भए, भगवान खंबे से प्रगट नहीं भए, ताकि भक्तों का विश्वास कभी तूटे ने। भागवान खंबे पर नहीं भक्त के विश्वास में। यदि विश्वास से आप कह दोगे कि यहां इश्वर है तो है। कहो तो एक बार उस विश्वास से नर्शिंग वसें परति खंबन में पर काढ़न को प्रहलाद कहा। सूर अने के फिरें कर मांगत पैपद सूर सुस्वाद कहा। पुनी ताल मजीर बजाती फिरें मीरा बतवाली सी चाह कहा। स्री राम कथा कितनों ने लिखी तुलसी जैसी मर्याद कहा। और नर्शिंग वसें परति खंबन में पर काढ़न को प्रहलाद कहा। कहां है वो प्रहलाद। प्रहलाद जी अच्छा जवसे प्रहलाद जी के प्रहार नर्शिंग भगवान प्रकट भाई हिरन्ने कश्यपू के प्रहार से तब से मूर्ति पूझा श्टार्ट होगी एक सज्जन ने हम से पूछा भया महराजी ये बताओ भगवान पथर के क्यों बनाए जाते हैं अक्सर जगनात भगवान को छोड़कर अक्सर अधिकांस देखा गया है कि भगवान की जितनी मूर्तियां सब पथर की पाशान की है जितने विग्रह हैं सब पथर के हैं तो किसी ने कहा कि भगवान पथर के ही क्यों बनते हैं हमने कहा इस दुनिया में सबसे कठोर वस्तु पथर है इस स्रश्टी में सबसे कठोर क्या है हीरा कठोर है वो भी पथर है पर मैं पत्थर की बात करूँ सबसे कठोर पत्थर होता है लकडी से कठोर है, मिट्टी से कठोर है अन्य चीजों से कठोर पत्थर है मानो भगवान ये कहना चाहते हैं कि दुनिया वालो मैं सबसे कठोर वस्तू में यदि विद्यमान हूँ तो सबसे कॉमल वस्टू में तो होंगा ही होंगा ना और सबसे कॉमल कौन है माता पिता सबसे कॉमल है अर्धात भगवान हरी व्यापक सरवत्र समाना की बाद उनका सिद्धानत यहां पुष्ट हो गए भगवान पच्छर किसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि क्योंकि सबसे कठोर है और भगवान सबसे कठोर से कठोर वस्तु में भी भगवान हरी व्यापक सरवत्र समाना सर्वं खलविदंब्रम सरवत्र है नर्शिंग भगवान प्रगट हो गए रेट ने कश्यबू को उठाकर गोद में रख लिया रेट ने कश्यबू गोला मैं मरूँ गा है नही हूँ भगवान अब क्यों बोले ना दिन को मरू ना राद को मरू भगवान जो बूले ब्रहम्मा के बनाए किसी महिने में नहीं मरूँ भगवान बोले जड़ा पंचांग देखा कर ते रहवा पुरसोत्तम महिना चल रख तो मरेगा बोला अभी भी नहीं मरूँगा ना इंसान से मरूँ ना देवताओं से ना यक्ष से ना गंधर्व से भगवान बोले ना मैं देवताओं ना दाना होना यक्ष होना गंधर्व हो मुझे देख आधा धड़ सरीर इंसान का है और आधा सेर का है नर सिंग मेरे जैसा कहीं दूसरा देखा हो तो बता भागवान जैसे सिर्व भगवान है कोई टू कौपी डूपलीकेट कुछ नहीं है भागवान ने कहा तुझे मारने के लिए का पर अंतिम सत्य यही है कि मरना सबको है हिरने कश्यपू जैसे हिरन्याक्ष जैसे नहीं बचे रावड कुम्वकर्ण शिशुपाल दंतवक्र जैसे नहीं बचे तो हम और आप क्या है इसलिए गोश्वामी जी महराज लगते हैं कि दो बातने को भूल मत जो चाहे कल्यान नारायन एक मौत को दूजे श्री भगवान अपनी म्रत्यू को और अपने इश्ट को अपने भगवान को कभी मत भूलिएगा दो बातन को भूल मत भगवान को और म्रत्यू को हिरन कश्यबू भूल गया था और मनमाना करता कौन समझा इन्हें कि यती सरवत्र वर जयताती करोगित वंत निश्चित है छाती फाड डाली भगवान ने आतों को निकाल कर गले की माला क्यों पहन ली इसलिए मानो भगवान ये देखना चाहते हैं कि इस हिरन कश्यबू के देते हैं इसलिए गले की माला बनाकर उसकी आतों को पहन लिया और भगवान ने धेरन कश्यबू का उध्धार किया देवी देवता आयज आप्षात लक्षमी जी आई इस्तुती करने पर भगवान की इस्तुती कोई कर ना पाया डर के मारे सब भाग गए पर प्रहलाद ज तो वैसे ही खड़े हैं जैसे गाय के सामने बचड़ा और सेरनी के सामने उसका बच्चा खड़ा होता है सेरनी से दुनिया डरता है डरती है पर सेर का बच्चा कहां डरता है गाय का बच्चा जैसे गाय के सामने खड़ा है और गाय चाट चाट कर उसे निर्मल करती है उसी प्रकार भगवान तो वो भगवान है जो भक्त के पापों को एक वार कोई सनमक होई जी वो मही जब ही जनम कोटी अगना सही तब ही एक वार कोई सनमक खड़ा तो हो जाए कहकर के प्रभू में आपका हो गया उसी दिन जैसे गव माता चाट चाट के बच्चे को निर्मल कर देती है उसी एक छण भगवान अपने भक्त को निर्मल कर देते हैं तब जब वो सामने खड़ा होता है ये कहकर के मैं आपका हूँ प्रहलाद जी ने कहा ब्रह्मादयाह सुर्गणा मुनयोथ सिद्धा सत्वई गतानमतयोवच साम्प्रवाहे नारादितुम् पुरुगुणै रदुनापि विप्रू किम्तोष्टुमरहति समेहरिरूक्रजाति हे प्रभू ब्रह्मादयाह सुर्गणा मुनयोथ सिद्धा हे प्रमात्मा हे इश्वर जन्होंने ब्रह्मा को प्रगट किया ब्रह्मादया सुर्गणा जिसकी देवता भी स्थुती करते हैं और हाद जोड़ कर खड़े रहते हैं वो परमात्मा का दर्सन करने का मुझे सवभाग गिमिला प्रहलाद जी, चरणों में गिर पड़े प्रहलाद जी के सिरपे हाथ रखते भगवान ने कहा बेटा प्रहलाद, तुम मुझसे कुछ मांग लो आज मेरा मन तुम्हें कुछ देने का है बोलो तुम्हें क्या चाहिए जब ये बात भगवान ने कही तो क्या हुआ प्रहलाद जी की बात सुनकर भगवान भगवान की बात सुनकर प्रहलाद जी ने कहा प्रभू यद आप हमें कुछ देना चाहते हैं तो यही वरदान दीजिए कि हम कभी आपसे कुछ मांगें न अर्थात मांगने की इक्षा कभी प्रगटना हो बस यही वर्दान दे दीजिए अर्थात प्रहलाद जी ने निस्काम होने का वर्दान मांगा हे प्रभू हमें क्या बना दीजिए निस्काम बना दीजिए हमें निस काम कर दीजिए याद रखना हां जब तक हमारे भीतर कामनाई उसके अभी भरत जी के प्रसंग में मैंने ये बात आप से की जब तक कामनाई होंगी प्रहलाज जी भी निस कामना के चलते मरग बन गए क्योंकि मरग में मन लग गया आपके भीतर जब तक ये कामणाओं का काटा है तब तक ही आप चक्कर में पड़े हैं और जिस दिन निसकाम हो जाएंगे वो उसी दिन भगवत प्राप्ति हो जाएगी और जीवन सार्थक हो जाएगा इसलिए हम निसकाम भक्त दो प्रकार के होते हैं एक साकाम, एक सकाम, एक निसकाम जिसनके भीतर कोई कामना है वो सकाम है, मांगने वालों की तो भीड लगी है, पर निसकाम कौन है जिसे कुछ नहीं चाहिए चाहिए क्या वो ले कनहिया तुम्हें एक नजर देखना है, जिधर तुम छिपे हो उधर देखना है चाहत हो तो केवल गोविंद के दरसन की केवल केवल इश्वर के दरसन की आसू भी हो तो उनकी दरसन के लिए चाहत भी हो तो उनकी हो अरहे जमाने की चाहत करके क्या मिलना है इसलिए चाह जी से लगी जी जरा हो गया चाह हरी से लगी जी हरा हो गया और चाह इनकी हमें हरदम चाहिए और गर ये चाहें हमें तो फिर क्या चाहिए इश्वर हमें चाहें तो फिर क्या चाहिए मीरा धन्य हो गई जिसने भगवान को चाहा केवल उसने चाहा ऐसा नहीं भगवान ने भी चाहा तो हिर्दय में जगह दे दी आज दुनिया में कहीं मीरा की समाधी नहीं चेतन्य महाप्रभू ने भगवान को चाहा तो सिर्फ उन्होंने नहीं भगवान ने भी चाहा तो जगनात जी ने अपने हिर्दय में उन्हें स्थान दे दिया स्री हरिदास जी ने भगवान को चाहा तो सिर्व हरिदास जी ने नहीं चाहा अरे भगवान भिहारी जी ने भी चाहा तो उनके कहने से प्रगट हो गए उनकी प्रार्थना सुनकर उनकी स्तुति उनके पद सुनकर यदि मैं तुम्हें चाहूं तो तुम भी मुझे चाहो और भक्त की भक्ती तो तब सफल है ना जब मैं तुम्हें चाहूं तब सफल नहीं है जब तुम हमें चाहो तब सफल है तो आप उसे तब तक चाहो तब तक चाहो बिहारी जी को तब तक चाहो जब तक वो आपको न चाहने लग जाए यही तो चाह, यही तो प्रहलाज जी कहते है कि यदी मैं मांग लूँगा तो फिर मेरी भक्ती कर्थ क्या है इसलिए मैं मांगना नहीं चाहता है वोविंद है प्रभू, यदी देना है तो मुझे निस्काम कर दीजिए कोई काम ना ही कभी प्रगट ना हो मांगने की आज ना सही जनम जनम तक भी मैं आपसे कुछ ना मांगा और सच्छी बात कहूं जो भगवान के चरणों में हैं वो कुछ चाहता ही नहीं भरत जी से प्रयाग राज जी ने कहा मांग लो तो भरत जी ने कहा अर्थे न धर में न काम है रूची गती न चहां हो निरिवान जनम जनम रतिराम पदर किया है बरदान नयान किवल आपके चरणों में प्रीती हो वस यही बाली से कहा तुम मांग लो तो बाली ने क्या कहा अब ना थिकरि करणा विलो कहूं दे हो जो वर्माग हूं जी है योनी जनम हूं कर में वस ताहा राम पद्यन राजम जिस योनी में मैं यह नहीं कहता कि अगले जनम मैं मुझे इंसान ही बनाना हे नाच अगले जनम में मुझे यदी बनाना है तो नाली का कीड़ा बना देना पर उस नाली का कीड़ा बनाना जिस नाली से विहारी जी के सनान का जल गुजरता हो हाँ बस वो वो चाहत नाक प्रश्टम न चपार मेष्ट्यम न सार्व भामम न रसाधि पत्यम न योग सित्धी रप न भवंबा हे प्रभु मुझे योगी बना है न ब्रह्मा पद चाहिए न इंद्र पद चाहिए मुझे तो केवल आपके चरणों की धूल केवल आपके चर मैं के बस जाओं वहां रहूं पर आपका चिंतन न भूले हे नाथ मैं आपको कभी भूलू नहीं जहां रहूं जैसा रहूं जिस हाल में रहूं भूखा रहूं तो आपको भजूं प्यासा रहूं तो आपको भजूं और पेट भर के खाओं तो आपको भजूं आज मैं तो भी आपको भजूँ, हर हाल मैं मैं घास की जोपड़ी में रहूँ, तो आपको भजूँ, और सौने के महलों मैं आप भेजदो, तो भी मैं आपको ही भजूँ, हेनाज मैं आपको कभी भूलूँ नहीं, यही प्रहलाद जीने चाहा। प्रकूट परवत पर एक हाथी रहा करता था बड़ा उनमत था बहुत सारी हथनिया और बहुत सारे उसके बच्चे थे पर क्या हुआ कि एक बार वो इस नान करने गया सरोवर में और पानी पी रहा था कि उसका पाउ मगर ने पकड लिया पानी को गलत धंग से उच कर रहा तो मगर ने पकड़ लिया, मगर ये कह रहा था पानी को ठीक ठीक से पीलो और जाओ, तुम गंदा क्यों कर रहे हो, जल को क्यों बरबाद कर रहे हो, जल को बरबाद किया हाथी ने तो मगर ने पाँ पकड़ लिया, आप लोग भी जल बचाईएगा, जल को बरबाद ना कीज पकड़ा अब हाथी तो घबराए उन्हें तो लगा कि कोई साधारन होगा तो छोड़ा लूँगा पर कैसे छोड़ाते जोर जितना लगाए अंदर उतना पाउँ चला जाए फिर बाहर निकले फिर अंदर चलता रहा चलता रहा जब हाथी ने अपने परिवार को बुलाया ब याद रखिएगा जब तक सरीर में बल है और आपके जेम में पैसे हैं तब तक ही लोग आपकी तरफ देख रहे हैं आपके पैसे खतम हो जाएंगे तो आपके अपने भी देखने नहीं आएंगे कि क्या चल रहा है हाँ जी किसी ने बड़ी आसी बात कही है जो बीत गए हैं वो जमाने नहीं आते आते हैं नए लोग पुराने नहीं आते बरसों हुए पेड की साखाए हैं सूखी अब दोस्त भी मिलने के बहाने नहीं आते पेड हराब हरा होता है तो पक्छी घौसला भी बनाते है और पेड सूख जाए तो वहां तो पक्छी भी रात बिताने लकडी के मकानों में न चीराग जलाओ वो आग पडोसी भी बुझाने नहीं आते अब दोस्त भी मिलने के बहाने नहीं आते जो बीत गए हैं भुझाने नहीं आते जमाने बीत गए कभी तुम जवान थे दोड़ते थे अपना काम कर लेते थे या बुढ़ा पा गया पराधीन हो गए भगवान से यही कहो के हेनाथ मुझे किसी के सहारे की जरूरत ना पड़े मजे तो केवल आपका सहारा चाहिए और किसी की सहारे की जरूरत ना पड़े इसके लिए आप अच्छे कर्म करते रहें किसी के साथ गलत ना किजिए हाथी ने पुकारा हाथी के प्रसंग में प्राग जन्मन्यनुशिक्षितम लिखा शुकदेव भगवान कहते हैं एवं ब्यवसितो बुद्ध्या समाधाय मनोहरदी जजाप परमंजाप्यम प्राग जन्मन्यनुशिक्षितम पुराने जो संसिकार थे उसके उस संसिकार को याद करता है जब पतनी बच्चे छोड़ कर चले गए तो वो संसिकार जाग गई याद रखना आपका पुन्य कभी न कभी आपके काम जरूर आता है इस जनम में किया है कभी न कभी अजामिल ने एक नाम लिया अज्यानवस्त लो सदगती हो गई तो पुन्य कभी न कभी काम आएगा इसलिए कुछ-कुछ करते रहा करो हाथी के पूर्व जनम का संसकार काम आया और उन्होंने स्थुती की ओम्नमो भगवते तस्मई यदे तच्चिदात्मिकम पुरुसाया दिवे जाया परेसाया भिधे महे सत्यम्परमधी महे उस सत्य को श्री भगवान ब्रह्म सूत्र से सत्यम्परमधी मही निकालते हैं जनमाद यस सयतोन वयादितर तश्च्या चार्थे सु भिग्या स्वराठ स्वानिव राजितिती स्वराठ उस सत्यम्परमधी मही को व्याजी ने सत्य की प्रार्धना से श्टाट किया भागवत इश्वर को सत्य माना उसी बात को यहांथी दोहरा रहा गजेंद्र हे प्रभू परेसायावी धी महीं आपका मैं ध्यान करता हूं किसका ध्यान जो सत्यम परम धी महीं जिनके यहां ब्रह्मा भी हाथ जोड़ के खड़े हैं मैं उनकी सरण ग्रहन करता हूँ जिनके नाभी से ब्रह्मा प्रकट होते हैं मैं उन परमात्मा की सरण ग्रहन करता हूँ जो सरष्टी को प्रपंच को बनाने वाले हैं मैं उन परमात्मा की सरण ग्रण करता हूँ जिनके सामने यक्ष गंधर्व देवी देवता हाध जोड़ कर खड़े हैं जब हाथी ने स्तुती की भगवान को आवान किया नाम लेकर नहीं पर परमात्मा जो नाम किसी का नहीं वो नाम भगवान का इश्वर साकार है तो निराकार भी है इश्वर का कुछ नाम है तो कुछ नाम है भी नहीं इश्वर तो नाम से परे है गुद्धी से परे है त्रुगणा तीत है तीनों गुणों से परे है उसका क्या नाम हो सकता है इसलिए हिंदी के जितने अक्षर हैं काखा गागा सब उसी के स्वरूप हैं ब्रह्मा शब्द ही तो ब्रह्मा है तो हर शब्द ब्रह्मान्ड में जितने सब्द गूंज रहे हैं हर शब्द तो इश्वर का सूचक है, कौन सा सब्द इतर है जो परमात्मा को सूचितना करे, परमात्मा का बोधना कराए वो कौन सा सब्द है, हर शब्द इश्वर का बोध कराता, इसलिए आज नाम ना लेकर पुकारा तो भी भगवान हरी बनकर प्रगट हो गए, और हरी ब प्रश्न ये खड़ा हुआ कि प्रभू आपको बुलाया हाथी ने पर मगर का सिर काट के आपने उसका उद्धार कर दिया भगवान ने कहा कि मेरा भक्त यद मुझे बुलाता है और कोई मेरे भक्त के पाउँ पकड़ लेता है तो मैं भक्त का उद्धार दासान उदासो भव भवितास्मा भुया मैं भक्त का उद्धार बाद में करता हूँ भक्त के जो चर्ण पकड़ लेता है उसका उद्धार पहले कर देता हूँ उसलिए भारत में गुरू परंपरा की पध्धति रही है गुरू ने भगवान को पकड़ा है तो मुरू के पाँ पकड़ लो तो दासानों दासों भवितास से भूया का वाग के सफल हो जाएगा चरितार्थ करना है से हम स्वयम भगवान को नहीं पकड़ सकते तो क्या हुआ डारेक्ट इंडारेक्ट मीरा वाई को भक्ती का उपदेश किसने किया रैदास भक्त ने वस्तु अमोलक दी मेरे सत्गुरु करी गिर्पा अपनायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो डारेक्ट किसी मिले भगवान किसी को मिल भी गए हो तो वैल्यू बाद में पता चली एक को मिले भगवान गुरु की विना नाम था नाम देव भक्त नाम देव पर खेचर बाद में गुरु प्राप्त किये तब कहीं गजेंद्र को बचाया गरह का सिरकाटा भगवान ने उधार कर दिया ये गरह पूर्व जन में हुफु नाम का गंधर्व था जिसे देवल नामक रिशी ने शुराब दिया था और ये हाठी गजेंद्र द्रबन देश का राजा इंद्र दुमन था जिसे अगस्त मुनी ने स्राप दिया था हाथी की तरह था उनमत्य था श्राप दे दिया जा और हुआई पाउँ पकड़ था संत अग तपस्या करते जंगल में जल में अरख देते सूर्य भगवानों को सूरी प्रणाम करते तू पाउं पकड़ के खीश लेता संत ने का अच्छा संतों का पमान करते हो जाओ तुम मगर की तरह काम कर रहे हो मगर ही हो जाओ ये श्राप दे दिया पर आज भगवत कृपा से दौनों श्राप से आप से प्रार्थना है आप टीवी पर कछा कर जाए तो यूट्यूब पर देखना स्टाइड कर दीजेगा यूट्यूब पर अनिरुद्धा चार्जी डालेंगे तो आपको आगी की कठा का स्पष्ट दर्सन होगा स्रबन करने का परमस्वभाग्य आपको प्रात होगा गुरू वचनों पर भी हम गुरू वचनों पर गुरू वचनों को भी श्रवण कर पाएंगे और अब भगवान की एक एक बार भगवान समद्र मंठन के लिए तीन अवतार लेके आए धनवंतरी पहले अवतार में भगवान कक्षप बने पिर भगवान धनवन्तरी प्रगट भे फिर भगवान मौहनी बनकर के प्रगट भे और समुद्र मंधन का जो अमरत निकला था वो देवताओं तक भगवान ने किसी प्रकार से मौहनी बनकर के पहुंचाया समुद्र वंचन में पहले भगवान की कृपा से विश निकला जिसे भगवान शिवने ग्रहन किया फिर उसके बाद काम धैनों निकली जिसे संत्वा ने लिया उच्चेश रवा नाम का घोडा निकला जिसे राजा बली ने लिया और एरावत नाम का हाथी निकला जिसे देवराज इंद्रे ने रिया कौस्तो मनी निकली जिसे भगवान ने कल्पबरक्ष निकला देवताओं ने अंत में अम्रत निकला महा भारत हुआ देवा सुर संग्राम हुआ अदबुद चर्चा है मोहिनी भगवान को आना पड़ा बड़ी अदबुद चर्चा है और इसके बाद जब देवा सुर संग्राम हुआ तो राजा बली मारे गए तब गुरु किर्पा उन पर हुई शुक्राचार जीने किर्पा की संजीवनी खिला कर राजा बली को जिन्दा किया जीवन दान दिया और राजा बली फिर देवताओं को जीत गए और जब जीते तो उन्होंने 99 यग पूरे किये मा नर्मदा के पावंतत पर और अब सौवा यक राजा वली कर रहे थे कि सौवा यक पूरा हो तभी देवताओं की माता घवरा गई तभी मा अधिती ने पयो ब्रत किया इनके पती के कहने पर और श्री मा अधिती के द्वारा पयो ब्रत जब किया फालगो नमास की प्रतीपदा से द्वारदसी पर्यंत केवल दूद पी करके स्वरत को माने किया और इसके प्रभाव से भाद्रुपद मास के शुक्ल पक्षकी शुरवण नक्षक्ट्र वाली द्वादसी को आज भगवान स्वयम बामन रूप में प्रगट हो गए बोलिए बामन भगवान की बामन भगवान जब प्रगट भए तो भिक्षा लेकर मा को दिया माने कहा ये नहीं गुरू जी ने कहा ये नहीं त्रही लोग की भिक्षा लाइए और वो भगवान है चल पड़े वामन भगवान देखिए भगवान चाहते तो राजावली से युद्ध करके सब जीत लेते पर भगवान ना जैसे बाप बेटे से हारना चाहता है गुरू सिस्ष से हारना चाहता है उसी प्रकार भगवान भी अपने भक्त से हारना चाहते हैं और आज भगवान जीतने के लिए तो बहुत सारे अपसंचा हिरने कश्चपू से तो जीती ही गए रावड से तो जीती ही गए अरे बली से भी जीत जाते युद्ध करके सब जीत लेते यक्द करने ना देते पर नहीं आज भगवान भक्त से जीतना नहीं आज हारना चाहते ह और बामन भगवान आज हारने के लिए चल पड़े वो बामन भगवान जो भगवान है सरव सामर्थता है वो भगवान बामन बन करके छोटे से रूप में बामन अंगुल के हो करके भगवान राजा बली के द्वार पर चल पड़े भिक्षाम देही राजा बली ने देखा मेर पास सब कुछ है विशाने कुवासन है ओड़ने कुछ आता है और क्या चाहिए कमंडल भी है हाँ पर तुम देना ही चाहते हो तो इस थाई हमें कोई तीन पक जमीन देदो जहां बैटके खूब भजन करें राजा बली ने कहा प्रभू मांगा भी तो बहुत कम मांगा कोई ज पनहें से मत दो सब कुछ ठग लेंगे ये भगवान है तब राजा बली ने कहा प्रभू तब तो अच्छी बात हो गई यदि ये सामान ने प्राणी है तो तीन पक भूमी में मेरा कुछ नहीं घटेगा और यदि ये भगवान है तो सारी दुनिया जिन से मांगती है आज वो मेरे घर मांगने आया है तो मैं खाली हाथ कैसे लटा दूँ आज कैसे ना दूँ आज वामन आज वली अपने आपको धन्य धन्य समझ रहे हैं शुक्राचार जी कि यहां को बोड़ दी भगवान ने बोले तुम्हारी यहां किसी काम के नहीं ये दान देने से रोखते ह हाँ जी और मैं आपको बताऊँ भगवान के रास्ते में यदि गुरू बाधा बनता है तो गुरू का भी त्याग राजा वली ने कर दिया भगवान की प्राप्ती में यदि पिता बाधा है तो प्रहलाजी ने त्याग दिया भगवान की प्राप्ती में माता बाधा है तो भरत जी ने त्याग दिया और भगवान की प्राप्ती में भाई बाधा है तो विभीशन ने त्याग दिया रावड को और भगवान की प्र से रुकिये गामत हाँ वो कहता है प्रत्यक्ष मत करो कोई कहे आप लट्टू गोपाल जी की पूजा करती हो और आपका पती कहे कि नहीं करो फेग दे भगवान को ठाकर तो आप क्या करोगी कोई बात नहीं पती से जगड़ा नहीं करना भगवान को उसने फेग दिया तो कोई बात नहीं आप भगवान को अपने हिर्दे में बसा लो और जैसे दुष्टों के बीच में प्रहलाद ने और विभीशन ने भजन किया ऐसे आप भी विशम परिस्थिति में भगवान को भीतर से ध्यान करो अंतह करन से उनको जपो वगवान ने थेख known कि God in लेते ही विशाल करना स्ट्व बड़े हो गए निकाया निर्मित माया रॉम रॉम प्रति वेद कई जब बड़े हो गए विशाल भगवानने वुपनाया तो पहले अब गब गवानने अतल वितल सुतल तलातल रसातल महातल पाताल को ना पलिया महर लोक, ब्रह्म, लोक ना जाने कितने दूर तक भगवान का सत्य लोग कहते हैं कि भगवान के चरणों के अंगूठे से ब्रह्मांद भढ़़ गया, ब्रह्म लोक में छेद हो गया और जब भटा, तो पानी गिरा, उस पानी ने चरन धोते हुए, जमीन पर वो गिर्ता तो प्रलै हो जाता, तो ब्रह्मा जी ने अपने कमंदल में उसे जल को थाम लिया, और वही जल जो भगवान के चरनों से गुजरता हुआ कमंदल में गया, वही भागी रजी की तबस्या के वाद छोड़ दिया गया वही चरणों का धौमन गंगा मैया कह करके हम उसे आराब बोलाते हैं तो ये बामन भगवान से गंगा की उत्पत्ति हो चुकी थी भागी रजी तो बाद में आए हैं हाँ तो श्री भगवान के चरण धोते हुए ब्रह्मा लोग ने ब्रह्मा जी चरणों का अंगुठे का प्रक्षालन किया प्रणाम किया और दो पग में ही सब नाप लिया तीसरा पग कहां रखें तब राजा बली से कहा भगवान ने तूने तीन बग का वरदान दिया था मैंने दो में नाप आप तीसरा कहां रखो तू मुकुर रहा है इसलिए कुछ लेवी लेते हैं और बादम मारते और हैं मार और लगाई क्यों मारा भगवान ने इसलिए मार के देखा कि कहीं इसके भीतर कोई एक छाय तो नहीं है जब प्रहलाद जब जब बली पिट रहे थे और बंधे हुए थे बंधन में तब वहां प्रहलाद जी ने आकर प् इनके लेने में भी रौना मत घवराना मत ये भगवान है पर इच्छा करके देख रहे हैं तुम कच्छी तो नहीं हो अरे आप सो रुपे का घड़ा खरीते हैं तो चार वार ठोक कर देखते हैं कच्छा तो नहीं है फूटा तो नहीं है और भगवान जिसी अपनी कृपा लुटाना चाहे रहे हैं उसे भी तो ठोक बजा के देखेंगे भगत गच्छा तो नहीं है तो राजा बली को ठोक के देख रहे हैं कच्छा तो नहीं निकला कोई इक्छा तो नहीं जागरी कहीं इसकी राजसत्ता कहीं ये परिशान तो नहीं है कि लो मैंने सब दे दिया फिर भी मारते हैं पर ना धन्य है राजा बली शरणापन हो गई प्रभू अब तो एक काम करो आपने धन ना पाहे अब मुझे ही नापलो ये समर्पन है भागवान इसलिए नौवी भक्ति नवम सरल सवसन छलहीना मम भरोस ही अहरस न दीना नौवी भक्ति समर्पन है आखरी क्या है समर्पन अरे भगवान तब मिलते हैं जब जीवातमा वर्मातमा के चरणों में समर्पन करता है और राजा बली की ये कथा समर्पन की कथा है राजा बली ने मस्तक जुका दिया अर्थात समर्पन कर दिया लोग कहते ना सर कटा सकते ह तो समर्पन जगत के सामने नहीं जगनाध के सामने होना चाहिए जगनाध के सामने आज समर्पन कर दिया राजा बली ने तीसरा पग मेरे मस्तक पे रखलो प्रहलाज जी ने कहा भगवान है देने मैं भी प्यार और लेने मैं भी प्यार जैसे एक मा के दो बेटे थे एक बेटे को मा केला खिला रही थी और दूद पिला रही थी तो दूसरा बेटा भी केला छील के खाने लगा तो मा ने दो थपड जमाया गाल में किसी ने कहा कैसी निर्दई मा है एक बेटे को केला खिलाती है दूसरा खाय तो मारती है, तब उस मा ने कहा, इस बेटे को डॉक्टर ने बोला है केला दूद खिलाना तो हरश्ट पुष्ट हो जाएगा, और इसे शर्दी है, डॉक्टर ने मना किया है, तो मा केला खिलाती है जिस बच्चे को, उस बच्चे से भी प्यार करती है, और ठप कि तेरे देने में भी प्यार तेरे तू जो दे मुझे वो मन्जूर मेरी कोई डिमांड नहीं मैं अपने से ना कहूं कि मुझे सुख दे दो मुझे दुख दे दो ना तुम्हें जो अच्छा लगे भगवन वो आप देना मैं तो साइलेंट ही चुपूं कोई कोई चाहत ही न बस नाम जपना है बस कृष्ण कृष्ण जपू राम राम ना रान जपू एक बार भगवान ने राजा वली पर कृपा की बामन बनके आना पड़ा और राजा वली को पाताल का राजा बनाया अगामी मनवंतर में भगवान राजा वली को इंद्र बनाएंगे अभी पुरं पहत है कि अ कि एक कलप में गाई का चौदाख मनवंतर होते हैं सुद्धु में ब्रम्ह कल्प, बाराह कल्प और पद्मकल्प मैंने आपको बताया था कि इस कल्प में ब्रम्हा जी की पूजा नहीं होती क्योंकि नारजी ने स्राप दिया है जबकि ब्रम्ह कल्प और पद्मकल्प में ब्रम्हा जी की पूजा होती है केवल बाराह कल्प में ये स्वेत बाराह कल्प चल रहा है बैवस्वत मनवंतर चल रहा है इस मनवंतर के राजा पुरंदन नाम के राजा इंद्र है अगामी मनवंतर में राजा बली को भगवान इंद्र की चाहत थी नहीं के भीतर तो भगवान अपने भक्त की इक्षा पू और द्वार अब भगवान रीज गए बली पर तुम्हें क्या चाहिए तो बली ने कहा प्रभू आपका दर्सन चाहिए बस आप यूँँ ही दर्सन देते रहो भला हमें और क्या चाहिए चरणों में गिर पड़े भगवान द्वार पाल बनके खड़े हो गए आते जाते राजा बली को भगवान का दर्सन होने लगा इससे बढ़िया बात भला और क्या हो सकती है अब राजा बली केहा भगवान खड़े हैं पर लक्षमी जी आईए राजा बली को राखी बांध कर गए और भाईया तुम हमारे पती को लटा दो कहकर के मा लक्षमी नाराण को लेकर गए बोलिये लक्षमी नाराण भगवाने की जे भगवान अपने स्थान पर अब हमारे मध्य गुरु जन पधारे हैं तो दो-दो मिनिट गुरु जनों की सुन्दर सी वानी सुनते हैं और पुना फिर जनमोट्सम में लाला राम के जनम में और लाला कृष्ण के जनमोट्सम में तुरंत प्रवेश करेंगे गुरु जनों के सुन्दर चर्णों में दास का कोटी-कोटी नमन और आये गुरु वाणी को श्रवन करते हैं गुरु जनों के सुन्दर चर्णों में दाए भक्त जन्मानस निवासाय श्री राम चंद्राय विश्वसर्ग विश्वसर्गादिन अवलक्षन लक्षतम स्री कृष्णाक्यं परम्धाम जगत्धाम नमामतत बागीशाय श्यवदने लक्ष्मीर यस्यजवच्च्च्च्च यस्यास्तेषदे संवित्तम्जिश्वमाम भजे योंत प्रविश्यमम वाच मिमाम प्रशुत्ताम संजीवयत्यकिलशक्तिदरस्त जामना अन्यांस्यहस्त चरनस्रमनत्त गादीन प्राणान नमो भगवते पुरुशाय तुभ्यम् सभी लोग अपनी बाणी को पवित्र क करने के लिए स्री भग्मन नाम का उच्छाण करेंगे सबसे बडिया नाम शिराम जै राम दे यह इसकी महिमा है आनंद रामायन में इसको कोई जब ले तो कोटी कोटी ब्रह्मात्याओं से मुक्त हो जाता है इसलिए आप लोग हैं समझ लेंगे कोटी कोटी ब्रह्मात्याओं जैसे पाफ से श्री राम जै राम जै जै राम श्री राम जै राम जै जै राम धर्म की अधर्म का राणियों में विश्वका गोव माता की गोट्याओं हर हर महा देव पूरुसफ को चार पूरुसार्थों को प्राप्ट करना चाहिए। भरुसी अर्थ तै रिप्रुसार्थ धर्म अर्थ काम गोख्ष ब्ग्तょं के कूं से पूरुसार्थ हैं ये श्रीमत भागबत महापूरान के सश्थसकंद में अब शच्छम कहती हो से तो सच्छर सकन्द में जो हैवता सुड़ीन कहा है जो कर लिया था और देवराज इंद ने वो ब्रत्रा सुर्जों है वो तो भक्त ही थे पूरे उनकी मैं आपको बता देता हूं तो भक्तों का धर्म क्या है अहम हरेतो पादै कमूलो दासा नुदासो भवितास मिभूया मनस्मरेता सुपते गुनास्ते गिनीत वाक कर्म करो तुकाया अब पहले आप व्याक्षा सुनी चुके थे महराज स्री के जारा स्री मुखार विंद से वह मरेतो पादै ब्रत्रा सुर्जों क्या कहते हैं यह प्रभू मुझे आपका दास नहीं बनना है हम तो पादै कमूलो वह प्रजिंद नंदर शाम संदर मदन मौन आनंद कंद कृष् संसार ने संसार चंतन में हमारा मन न लग जाए मनस्त मरेता अशुपते अशुपते हे प्रानेश हे प्राणनार नाथ व भबदाय व ककी ताहा हिरे है हमको आप ही हुआ आपके मंगल में गुंगनों का वर्ण करें और सरीर से सेवा होती रहे जैसे महाराज आपके अमारे व्यास भगवान जैसे अनुरुद्ध जिनका नाम ही अनिरुद्ध नमौ तसमे भगवते वासुते वाइधी मही प्रद्युमनाया नुरुद्धाया नमस संकर्शनाय तो यह भक्तों का जो है धर्म क्या है भक्तों का धर्म जो है यही है हम भगवान के भक्तों के भक्त हो जाएं उनके दास हो जाएं और अर्थ क्या है क्या पारमेश्ट पत्याते हो इंद्पत्याते हो ननाक प्रिष्ठम नचपारमेश्टम नसार्वभवमम नरसाधिपत् सिधर स्वामी जी महाराज ने इसमें समंजस सब्द्र की व्याक्या में कहा है है समंजस अखिलस भागिनी थे समंजस माने अखिलस भागिनी थे हमें ननाक प्रष्ठम हम स्वर्ग का सामराज नहीं करनी चाहते है अभी सुन लिया है तो एक सामराज होने वाले हैं ननाक प्रष्ठम नच्टो क्या प्रह्माजी वनना चाहते हो वहां चाहते हो वह भी नहीं चाहता हो मुक्ति भी नहीं जाते है मुक्त ओपन मतलब है मुक्ति मुम मने मुक्ति मं भुक्ति मुक्त आदाओ त्म दाना अथा मुक्ति मुक्ति मुख्तिण अधा था अधा वुर्ण फिंज रीट इस अवाल मुक्तिम और भूम भुंखतिम जै ती खंड़ इथी याने भुक्तिम तो यह हो गया नयोग सिद्धी अपना समंझ सत्वा विरह यह कांग से हम तो केवल आपको जाते हैं आपको छोड़ करके कुछ नहीं जाते हैं अधर्म आर्फ काम है अका मनुरत फिलिया के वार कनते हुए कांटी इच्छा को कहते हैं आपको दिफ्रा पुर्शाद किसान ऐसे सब्सेठ्या है में हमारा मनूर्थ क्या है अग्षा व्हम तर्म खबास हुश्डाई सब्सक्राइबं आधार अजात पक्ष पक्षि सावक जिस पक्षि के बच्चे के पंख नहीं निकले हैं ऐसा अपनी मईया का घुसले में बैठे हुए चोच पहला करके प्रतीक्रा करता रहता अपनी मईया की मेरी मईया चिडिया कब आएगी और कब मुझे चुगा डालेगी उस तरह हम तुम्हारे लिए तड़पते रहें कि कब दर्सन दोगे भी मांके विहारी शाम सुन्दत कब आपका दर्सन होगा ननाक अजात पक्षाई वमातरम खगा दूसरा स्तन् स्टन में होने वाला जो दुख गाय से प्रेम नहीं होता बचड़े का बचड़ा जैसे अपनी मा के गाय माता के दूद के लिए जो है तरफता रहता है कि कब मैया गई गया चरने गई है कब आएगी कब यह कारिया छोड़ेगा कब दूद मिलेगा तो जैसे अत्रिनाद ब तुमारे दर्शन के लिए तुमारे लिए तड़कते रहें ये हमारा मनोरा थे तीसरा फिर उन्होंने का यह भी ठीक नहीं तो तीसरा उधान दिया जैसे कोई पतिब्रता पतिब्रता नारी अपने परदेश में कहे हुए अपने प्रियतम प्रान धन प्राने इसके लिए तड़कती रहती है कब आएंगे कब दर्शन देंगे तो प्रियम प्रियेवब विश्रतम विश्रतम मने परदेश के तम परदेश में कहे हुए अपने प्रियतम प्राने इसके लिए जैसे पतिब्रता तड़कती रहती है वैसे हम भी तुमारे लिए तड़कते नहीं प्र मिष्टने सुसक्यम संसार जक्रे भ्रमतास्वकर्म भी च्रन्म्य आत्मास्म्ट तरार गें स्वासक्त जित्त ज्नानान तबotion मोत मठी उत्तमां एप लोके कथ तेव लोके तने अधने उत्तमा रमस्टोल कहा है अनंद्र कोट प्रम्हांडनायक श्री कृष्टना है ममोत तमस्ट्रों के जने जो जने भक्त हैं जैसे अनुद्धाचार जी महराज है और बड़े बड़े सब्सक्रामी जी महराज है ऐसे लोगों से हमारा सख्यवार सखा किसको कहते हैं सखादती खेलती जो साथ में खावे खेले वाह भवान कृष्टना स्रीदामानम पराजिता है ऐसा कोई अनंद्र कोट प्रमांडनायक जो अपने सखा से हार जाने के बाद घोड़ा बन जा है तो ऐसा ममोत तमस्ट्रों के जनी सुसक्यम संसार चक्रे भ्रमतस्त्र कर्मवी संसार चक्रे हैं हमने जेव कर्म कि उसका फरनम्भूक्टे के लिए जहां दन्म लेते रहे उसकी चिंता नहीं है लेकिन संसार चक्रे भ्रमतस्त्र कर्माय आत्मात्मच्दा रगे हैं आपकी माया से प्रभूत प्रभावित जो घर आधा घर में पुत्र में संसार की संपत्त्ति में आ सकते हैं उनके सास में म का संग हम ने आपके भकतों का ही संग मिले यही मौक्ष है पुलो बंदावन विहारिना आपके ब्रता सुर्णे जो है मांगा है और हम भी यही मांगते हैं और आप लोगों के लिए भगवान से प्राठा करते हैं कि आप इस इन चारों पुर सार्थों के मांगे बोलो सब नश्ट हो जाते हैं चार प्रकार के पाप होते हैं काईक वाचिक मानसिक सांसर्गिक तो चार बार बुल्माएंगे आप लोग मेरे साथ मिल करके बोलेंगे हराएं नमाँ एक ताद बोल्य हराएं नमाँ हराएं नमाँ हराएं नमाँ हराएं नमाँ लक्षमीनात समारंभाम नातया मुनमध्यमाँ अस्मदाचार्य परियंतां बंदे गुरु परंपरां श्री गौरी गोपाल भगवान श्री मन्द भागवत के मंचपर विराजमान विश्ष्टा द्वाईत संपरदाय के मतावलंभी आचार परवर्श्री अनृद्धाचार जी महराज भागवत रतनाकर ज्यान ब्रिद्ध वयो ब्रिद्ध तपो ब्रिद्ध पुझ श्री ब्यास नंद जी महराज स्री मत भागवत जी के उपासक और बांक बिहारी वगवान के चरणों के समर्चक स्री पदम बिहारी गोर्ष्वामे जी हमारे पंडी جी जिनके आश्रे से हमें हाँ तक हाप आए हाँ पचोरी जी महराज और आप सब स्री मत भागवत के अनुरागी तथा बिरिद्धा माताएं गव और रोगी तथा दरिद्र नारायन गव माता एबं छात्रों में भगवान का दर्शन करने वाले आप सब भक्त जन्थ इस कथा के परम पुन्यात्मा यजमान आप सब बड़े ही सोभा की संपन्न हैं आपका स्रमारजित एक एक पैसा और आपके उस धर्म में खेत से उत्पन एक एक दाना आचार अनृद्ध जी उसको सत्मारग में बिन्युक्त कर रहे हैं सत्कर्म करा रहे हैं अभी कुछ ही दिन पहले गो साला का समद घाटन हुआ आप सब जानते हैं गो माता की सेवा करने से क्या प्राप्त होता है सस्ठस कंध में बरणन किया गया है नवेद गोबे प्रगवी स्वराना भवंत्य भद्रान नरेश्वरान गव ब्राह्मन और भगवान इनको अपना जो आराधिमानत उनका कभी अनर्थ नहीं होता गाई की रक्षा करने से क्या पुरने होता है आप सब समझेंगे एक व्यक्ति था उसने सत्तर व्यक्तियों की मिर्तियु की एक संत जी के पास में गया गुर्देव मैं बड़ा भारी पापी हूँ मुझे आश्रे प्रदान करें आप उन्होंने पूछा क्या क्या किया है बोले महराज मैंने सत्तर व्यक्तियों को मारा है तो उन्होंने कहा तेरा नाम ही सत्तर रख दिया बोले बेटा सत्तर व्यक्तियों जी जाड़ू लगा लो सत्तर वेटा ये कर लो उन्होंने कहा गुरुदेव मुझे दीक्षा कब देंगे बुल देख तुझे दीक्षा देंगे एक हाथ में दंडा दिया उसको दंडा इसमें जब पत्यां उगे आने और उसमें काला जंडा लगा दिया ये काला जंडा जो सफेद हो जाए तब तुम समझ लेना के मेरे पाप नश्ट हो जाओ तीर थियात्रा करके आओ वह गुरुदेव के आसरम से थोड़ा दूर चला एक जंगल था उसमें उसको कुछ अबाज सुनाई पड़ी उस बीर दीर ने सतर व्यक्तियों को मारा था जीवन में यमराज सेवी भेवी तो नहीं होता था वह वो कहता था कि यमराज सेवी मैं दो दो हाथ करूँगा वहाँ जाएके देखा तो दस ब्यक्ति एक गाई को पकड़ करके मार रहे थे पीट रहे थे वह गाई अपनी रक्षा के लिए गोपाल से प्रार्थना कर रही थी क्या आज इस कलिग में कोई गोपाल के रूप में भी रक्षा करने वाला हो सकता है उस ब्यक्ति ने विचार किया मैंने सत्तर ब्यक्तियों को मारा मुझे को ये काला जंडा मिला है तीरत यात्रा करने के लिए यदि मैं जिन दसकों मारता हूँ तो पता नहीं गुरू जी कितने बर्स के लिए फिर भेजेंगे पुने निश्चे किया कोई बात नहीं है और वह मूटा डंडा लेकर आगे बढ़ा तो उन हत्यारों ने का है आगे मत बढ़ना उसने का यदि कोई भी उठा यहां से तो समझ लेना जीवित नहीं वचोगे और उसको तो मारने का अब्यास था ये हत्यारी लोग जानते हैं कहां मारने पर व्यक्ति की मृत्ति होती है तो उसने एक के दिया यहां ब्रम्रंद का भेदन हो गया खून निकला मर गया तसों को मार दिया वह गाई माता उस प्रेम और इशने है अपनी कातर दिश्टी से इस व्यक्ति को देख रही थी मानो उसके अंतहर करने से आवाज आ रही थी लगता है दौपर वाले कृष्ण आज गोपाल बने के पुने मेरे पास में आ गए और उसने क्या किया देखा उस डंडे में पत्तियां निकले आई उसने कहा कि वाहा अभी तो दो गंटा भी नहीं हुए और दोड़ करके गया गुरूजी ने कहा बेटा सत्तर बोले गुरूजी सत्तर नहीं अच्सी कहो मुझे से अब सत्तर नहीं हूँ अब प्रमोसन हो करके आया है बोले कौन से तीरत में नहाया तैने असी तीरत में बोले नहीं गो तीरत में नहा कर गया या हूँ ये तेरा जंडा का सफेद कैसे हो गया और तेरे दंडे में पत्तियां कहां से गया ही बोले गुरदेव पता नहीं सब्तर व्यक्तियों को मारने के बाद मेरा जंडा मुझे काला और डंडा मिला था इपत्ती भीन गुरोदेव मुझे समझ में नहीं आता गुरोदेव ने पूचा क्या हुआ पुल एक गाई की रक्षा करने के लिए मैंने दस व्यक्तियों को मार दिया गुरदेव ने गले से लगा लिया बेटा सर्व देव मई गव गाए माता सर्व तीर्थ मई है गाए के गोबन में लक्ष्मी का निवास है गाए के मूत्र में गंगा जी का निवास है गाए के संपूर अंगों में तेतिस करोड देवताओं का निवास है उस गाय की सेवा करने से इन गायों का आसी रिवाद आपको प्राप्त हो इन ब्रहमनों की निरक्षरता दूर हो और जो है रोगी हैं उनको निरोगता प्राप्त हो जो एक समय के भोजन के लिए तरस रहे हैं उनको भोजन की प्राप्ती हो और जो ऐसे सीत काल में बस्तर के वहिन बिना ब्यतित हो रहे हैं उनको आवरन बस्तर प्राप्त हो और हमारे अन्रधाचारी केबल अपनी जन्मदात्री माता अपनी केबल जन्मदात्री को ही माता नहीं मानते इनके मन में तो ये है के विश्वस से माता रहा हाँ विश्वस से माता रहा मम जन्मदात्री है विश्व की माताई मेरी जन्मदात्री हैं तो आप सब जो परम पावन अपना धन बिन्युक्त कर रहे हैं ये बहुत ही सदभागी और जो है इसको गहराबू रहे हैं आप इस प्रकार से आप सब बड़ भागी हैं और जैसे आप लोगों ने श्री धेनु माता के निवास अस्थान का उद्गाटन किया था हमारे अचार अनुद्धाचार जी महराज अतिशीक रही विद्ध्याले का भी उद्गाटन करने के लिए बहुत ही प्रत्न सील हैं तो आप सब जो भी स्रवन कर रहे हैं आचारी से जुड़े हुए हैं उनके सुरदूत के माध्यम से जो भी अपने करन कोहरों को पवित्र करते हैं वे सब अपने पवित्र धन को स्रीधाम ब्रंदावन में आप पिन्युक्त करें क्योंकि प्रवोदान सरस्ती जी ने यही कहा श्रीधाम ब्रंदावन का त्याद मत करो भ्रात स्तेष्ठ तले तले बित्र पिनाम ग्रामे सुभिक्छामत स्वाच्छंदं पिवयामुनं जलमलं कंथाने चीरान, कंथाने चीरान, चीराने कंथाम कुरू सम्मानं कलयाति गोर गरलं नीचाप मानं सुधा स्रीराधा मुरली धरव भज सके बिरंदाबनम मात्यज जुस बिरंदाबन के लिए भगवान कहते हैं बिरंदाबनम परित्यज पाद मेकम नगच्चती जो भगवान सी धाम बिरंदाबन को छोड़ के कभी नहीं जाते हैं उस बिरंदाबन धाम का निवास हमारे आचारिजी श्री अंदधाचारिजी गोरी गोपाल सेवासरम के माद्यम से आप सब को बिरंदाबन का वह अच्छून अच्छे अभ्याए निवास प्रदाण करने के लिए प्रत्न सील है इनके सभी प्रकल्पों में आप सब अपना परम सहयोग प्रदाण करके पुन्य भागी बने श्रीमद बिरंदाबन भिहारी डाल कीजे श्रीमद भागवत भगवान की जै श्री सदगुरदेव भगवान की जै श्री अनुद्धाचारी जी महराय की जै उनके स्री गोविंद गुरुद गोविंद भगवान की जै जै स्री रादेश जै उनके माता पिता की जै हो सभी उनके भक्तों की एजमानों की जै हो बोलिये पांके बिहरी लाली की जै यस्तू यते श्रुति गणे निपुडई रजस्त्रम संपू जते क्रतु गरतै प्रणतै किरियाबिही तम सर्विकर्म फलदम निजसे विकानाम श्रीमत बिहारी चर्णम सर्णम फ्रपत्य एक बार एक वेक्ती अपने घर से निकला तो जैसे ही वो घर के थोड़ा आगे चला तो वहाँ उसको एक बिकारी मिला उस बिकारी ने उससे भीग मांगी तो जैसे ही उसने अपनी जिम में हाट डाला तो उसकी जेम में उसका फर्स नहीं था तो वो उस बिकारी से बोला कि बाबा आज मेरा फर्स घर पर रह गया है और बिकारी को अपने दोनों हाथ उस बिकारी के हाथ में दे दिये तो बुला कल मैं जब आऊंगा ना तब मैं आपको जरूर दूँगा तो वो बाबा पता है उससे क्या बोला तो बिकारी ने उससे बोला कि कल जब तुम आओगे तो मुझे कुछ देने की जरुरत नहीं है बोले तुमने तो आज मुझे वो दे दिया जो आज तक मुझे किसी ने भी नहीं दिया बोले बाबा मैंने ऐसा क्या दे दिया तुम्हे जो आज तक किसी ने नहीं दिया बोले तुमने अपने दोनों हाथ मेरे हाथों में दे दिये और क्या चाहिए मुझे तो कहने का मतलब भक्तों सिर्फ इतना है कि कभी किसी जरुरत मंद को कभी किसी बिकारी को कभी किसी असहाय को आप देखो तो उसको पैसे दो धन दो चाहे मत दो लेकिन उसको जत और सम्मान और प्यार उसे जरूर देना क्योंकि वो इजत सम्मान जरूर आपके पास किसी ना किसी रूप में लोट कर जरूर आएगा तो ऐसे ही हमारे अनिरुद्धाचारी जी हैं जिनोंने असहाय लोगों को विरद्ध माताओं को सहारा दिया इज्जत दिया सम्मान दी और ये सम्मान उनको इतना आज मिल रहा है बिरज भूमी में मैं बहरी जी के चरणों में प्रातना करता हूं कि ठाकुर जी की अशीम करपा हमेशा इन पर बनी रहे और जो ये माध्य में एक जो इतने लोगों को विरद्धावन में बहरी जी के दर्शन करा रहे हैं और ऐसे ही करपा भक्तों पर बनी रहे जै बहरी जी की जै जै श्री राधे राधे बोली भक्त बच्छल भगवान की जै श्री भगवान ने एक वार मत्ष वनकर के सत्तिवर्द नाम की राजा को दिब्य ज्ञान दिया और है अग्रीव नाम के दैत्यका उद्धार किया श्री भगवान एक बार राम बनकर आए तो एक बार कृष्ण बनकर आए शूरी वन्स का वर्णन शुगदे भगवान सरोप्रथम करते हैं भगवान नाराण के पुत्र हुए ब्रह्मा ब्रह्मा जी के हुए हैं मरीची मरीची की पुत्र हुए कश्यप कश्यप की पतनी धर्म की पतनी से इनहीं के वंस में आगे चल करके हुए है श्री इनका वंस तो बहुत बड़ा है पर जनमुत्सब की और चलना है समय हो गया है तो सूक्षमती सूक्षम करेंगे इन्हीं के वंस में हुए हैं राजा नभग, नभग के पुत्र नाभाग, नाभाग के पुत्र अंबरीश, अंबरीश वो महाभाग, सब्त द्वीप वतीम मही सातों द्वीप के राजा थे और बहुत बड़े राजा थे पर अहंकार नहीं एक अदसी के अबरत करते और भगवान को सेवा करते इन्ही के बंस में श्री सगर भय हैं, सगर के साथ हज्जार पुत्र अंत में, सगर के दूसरी पतनी से असमंजस, असमंजस के अंसुमान, अंसुमान के दिलीप, दिलीप के भागी रजी, भागी रजी ने गंगा को रगट किया, इन्ही के बंस में हुए हैं, खटवांग, ख घर स्वयम भगवानश्री राम बढ़ारे हैं राम कछा हम कल स्रवन कर लेंगे राम चरित्र मानस पर राम कछा पर कल प्रकाश डाल देंगे राम जी का जनम हुआ जनम लेते ही बड़े हुए तो चले गए श्री विश्वामित्री जी लेकर गए हैं अहिल्यादी का उत्धार करके भगवान श्री राम पहुंचते हैं जनकपुर जहां सीता स्वेंबर हुआ सीता जी आई हैं और जब राम जी को राजा बनाने का संकल्प हुआ तो कह कई कि माध्यम से राम का बनवास हुआ राम जी 14 वर्श के लिए बनवास गए हैं पश्चाज राम जी रावड को मार करके बापिस आये हैं राम जी राजा बने हैं सिया जी रानी बने आदव राम तपो वनादिगमनम अत्वाम्रिगम तांचनम वैदेहे हरनम जटायु मरनम सुग्रीव संभाशनम पाली निग्रहनम समुद्रतरणम लंका पुरीदाहनम पश्चाद्रावन कुम्बकर्ण हनना मेतधि रामायनम राम कथा पर कल्प्रका जरूर डालेंगे ठाकुर्जी चाहेंगे तो अब मैं कृष्ण के जनमोत सबका ठाकुर्जी के जनमका सुंदर सवर्णन आपके सामने भगवान सूरी वंस में आयराम कृष्ण वंस चंद्र वंस में भगवान कृष्ण भगवा नारण के पुत्र ब्रह्मा ब्रह्मा के अत्री अत्री के चंद्रमा चंद्रमा के पुत्र बुद बुद के पुरुरवा पुरुरवा के आयू आयो के नहुस नहुस के याती याती के पुरु इन्ही गवंस में हुए हैं राजा सूर के पत्र हुए हैं श्री वसुदेवजी श्री वसुदेवजी महराज के तेरह विवाह संपन्नव है देव की साथ बहन थी दरत देवा, शान्ती देवा, उब देवा, श्री देवा, देवरक्षिता, सह देवा और आखरी देवकी, देवकी की सातों बहन देवकी सहत देवकी का विवाह वसुदेव जी से हुआ और कंस की ये चचेरी देवक नाम के राजा की बेटी देवकी और विवाह जब वसुदेव जी से हुआ तो कंस बहन के विदाई में बड़ा प्रसन है और खुद आज विदाई करने का मन कर रहा ह। बहन को विदा करने गया तभी आकाश माने उही राजन कंस तु हू जिस बहन को विदा कर रहा है उस काथवा गर्व तेरा काल वनेगा और आखरी गर्व में स्वयम भगवान आएंगे अब तो कंस धरधर कापने रगा देवकी को मारना चाहा बसुदेव जी ने हाथ पकड़ा और कहा तुझे जिस आठवा गर्व तुझे मैं ला कर दूँगा और वहां सुंदर सी बाद स्री बसुदेव जी ने समझाया कहा कंस उसके ने देवकी और वसुदेव को जील में बंद कर दिया पहला बत्चा हुआ मार दिया दूसरे को तीसरे को चौछे को पाँचवे को छटे को साथ वे गर्व में स्वयम श्री लक्ष्मन जी बलदाव बनकर प्रवेश करते हैं भगवान देवकी के गर्व से रौहणी क प्रवेश कराते हैं रौहनी मावनी बलदाव भैया का जनम हुगा बोलिये बलदाव भैया की आठ वेगर हुमें स्वयं भगवान प्रगट हो रहे हैं निसिते तमगोते जायमाने जनार्दने देवक्यां देवरोपिन्या श्री शुगदेव भगवान कहते हैं राजन जब अशुदेव जी और देव की आठवी बार जब गर्वती भई भगवान गर्व में आये भादों का महिना कृष्ण पक्षिकी अष्टमी दिधी आई देवता जैजेकार करने लगे सत्य परटम सत्या परंत्र सत्यम साथ्य शयानिंप निहतमंच सत्यी सत्य सत्यम रत्य सत्यনेत्रम सत्यात्मे कंत्वां शर्णंप्रपन्नacağ आठवे गरों में जब भगवान आये देवता जय जय कार करके उद्ध घोस करने लगे जय हो प्रभु आप सत्यम परमधी मही हैं सत्य हो आप की जय हो जय जय कार करने लगे तब भगवान बादों का महीना कृष्ण पक्ष की अश्टमीत दी अवजित महूर्द रोहनी नक्षत्र प्रगट हो गए सुन्दर से समय में रात्री के ठीक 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 बारावजे प्रगट भए और भगवान का जन मोत सब चालू हो गया सारे व्रज में जैजैकार होने लगी और भगवान को लेकर वसुदेव जी जब चले जेल के ताले अपने आप खुल गए वसुदेव जी महराजी यमना जल बढ़ने लगा चरण गिरा कर दर्शन दिया भगवान को लेकर वसुदेव जी पहुँचे यशोदा के हाँ यशोदा ने कन्या को जनम दिया उस कन्या को लेकर जब चले तो उस कन्या को जब उस कन्या को लेकर चले तो कंस को पता चला देव की काढ़वा गर्व हुआ है पच्छर पर पडगना चाहा वो हाँ से छुटकर आकास में चलीगी तु मुझे क्या मारेगा तुझे मारने वाला प्रगट हो चुका है कंस ने देव की बस देव को जेल से जरके कारण मुक्त कर जिया और यहां उत्सव चालू हो गया प्रज मैं नंद के आनंद भयो जैकनिया लाल की मैं नंद के आनंद भयो जैकनिया लाल की प्रज मैं नंद के आनंद भयो जैकनिया लाल की मैं नंद के आनंद भयो जैकनिया लाल की पढ़ाई हो जानन को हाथी घोड़ा बूरन को पाल की जानन को हाथी घोड़ा बूरन को पाल की जानन को हाथी घोड़ा पूढ़ने को पाल की अरे नस्द के आनंद भयों जैन दिया माल की के आनंद भयों जैन दिया माल जैन दिया माल के आनंद भयों जैन दिया माल जैन दिया माल जैन दिया माल कर दोर किया माल जैन दिया मैं दिया मात दिया मैं दिया माल जैन संदक्त गुविंदे कोगुले आयो गुविंदे कोगुले आयो आये ठाकुर्जी की आरती उतारते हैं हरे हे ओमाओ जंद्रमामन सुर्जाद स्यक्छो हो सुर्जव जायता जूतराद बाई मन में बसाकर तेरी मूरती तारू में गिर्धर तेरी आरती मन में बसाकर तेरी मूरती मन में बसाकर तेरी मूरती तारू में गिर्धर तेरी आरती करो न करो कश्च हरो ग्यान दो भगवन भव में पसी नाव मेरी तार दो भगवन करो न करो कश्च हरो ग्यान दो भगवन हव में पसी नाव मेरी तार दो भगवन दर्द की दवा तो मेरे पास है दर्द की दवा तो मेरे पास है ओ जिन्दगी दयाकी है भीख मांगती मन में बसाकर तेरी मूरती ओ तारू में गिर्धर तेरी आरती मांगो तुझसे क्या मैं यही सोचूं भगवन जिन्दगी जब तेरे नाम करती अरपण मांगो तुझसे क्या मैं यही सोचूं भगवन जिन्दगी जब तेरे नाम करती अरपण सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा सब कुछ नेरा कुछ नहीं मेरा ओ चिंता है तुझको प्रभो संचार की मन मैं बसा गड़ तेरी मोरती ओ तारू में तिर धर तेरी आरती वेद तेरी महिमा गाएं संच कर ध्यान नारद गुणगान करें छेड़ बीनाता भबत तेरी महिमा गाएं संच कर ध्यान नारद गुणगान करें छेड़ बीनाता भबत तेरे द्वार करते हैं पुकार ओ दासवनी रुद्ध तेरी आरती मैं बसा कर तेरी पूरती ओ तारू मैं गिर्धर तेरी आरती मैं बसा कर तेरी पूरती तो तारू मैं गिर्धर तेरी आरती तारू मैं गिर्धर तेरी आरती तो में गिर्धर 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 तो में गिर् गृत में हम इए ढूंप अधिं सीन.